ए, तुमने ये सुना? हमारे हॉस्टल से बहुत सी लड़कियां भाग गई for the reason of unknown. लेकिन सब ये मानते हैं कि हमारे हॉस्टल में भूत है। बहुत सी लड़कियों ने तो शैडो भी देखा है।
मैंने एक बात और सुनी है, हमारे हॉस्टल के प्लेस में पहले एक तालाब था, बहुत से लोग उसमें मारकर फेंके गए और ये हॉस्टल बना दिया।
नहीं यार, वो हमारी वार्डन ना, उसके टॉर्चर से लड़कियां भाग गई है। वो तो जनरेटर है। <laughs> ए, किसने जनरेटर कहा? कौन है जनरेटर?
जनरल भूत के बारे में।
भूत प्रेत ये सब सच में नहीं है। रात में लड़कियों को नहाते वक्त छुप छुप के देखना, शैडो को फॉलो करना, एवरीबॉडी किसके बॉयफ्रेंड का काम है बताओ?
बॉयफ्रेंड?
पागल की तरह बात करोगे तो मार डालूंगी, समझ गए ना? अब हम्म, ये क्या है चित्रा, तुम भी ना।
और नहीं तो क्या मैम, आप हमेशा ऐसी सब बातें करती रहती हो। जब तक आप किसी को पकड़ोगी नहीं, कोई सामने नहीं आएगा <laughs> तो ऐसी बातें बंद कैसे होंगी?
ए, बहुत हंस दिया, चलो चलो। चित्रा चित्रा, एक छोटा सा डाउट है, यहाँ सब लड़कियां पागल है, मैं और तुम छोड़कर।
हाँ।
मेरे एक सवाल का जवाब दोगी?
हाँ हाँ पूछे ना।
ये सारी लड़कियां जनरेटर जनरेटर कहती है, इसका क्या मतलब है?
कैसे बताऊं, ये नाम तो मैंने ही रखा था। अब, अब, अब कुछ नहीं मैम, जनरेटर मतलब पावर चला गया तो करंट रिप्लेस करने वाला।
आ, क्या कहा तुमने? आ, आ, रुको रुको, मुझे समझाओ।
आ,
मेरा नाम जनप्रिया है, लेकिन मुझे जनरेटर क्यों कहते हैं?
आ, वो आ, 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 वो प्रकाश सर की वाइफ घर पे ना रहे तो उन्हें पावर देने वाली आप ही हो ना?
कोई बात नहीं, मैं बुरा नहीं मानूंगी, बताओ ना। हाँ हाँ हाँ। पागल हो तुम लोग, मेरे बारे में ऐसे बात करते हो। तुम लोगों को फ्यूज गए लड़के ही मिलेंगे। तुम लोग कैंडल जला कर ही जियोगे, ऐसी जिंदगी होगी तुम्हारी।
आ, मैडम, प्रकाश सर के घर में पावर चला गया है, आप जाएंगी तभी जनरेटर ऑन करेंगे।
क्या है?
आप जाएंगी क्या?
हाँ, तेरी तो, तू भी जनरेटर की बात कर रहा है, पागल कहीं का।
अरे आ, आ,
मुझे डर लग रहा है।
क्यों डरती हो?
आ, कोई तो है।
कोई नहीं है यार, डरो मत, मैं ड्रेस चेंज कर कर आती हूँ। ओके?
आ,
ला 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 ला। हम्म हाँ, कौन है वहाँ? कौन है? कौन है? कौन है वहाँ?
स्पिरिट्स, आत्मा। कोई आदमी अधूरी चाहत के साथ मरे या अचानक अधूरी चाहत के साथ ही उसे मार दिया जाए तो उसकी आत्मा भूत बन जाती है। सो, आप लोगों में से कौन कौन भूतों पर विश्वास करते हैं? ओह, ऑलमोस्ट सब लोग। ठीक है, आप लोगों में से कितने लोगों ने भूत देखा है? No one. Here is the answer. आप में से किसी ने भी भूत नहीं देखा फिर भी भरोसा करते हैं।
क्या मैडम आप ऐसी बातें क्यों कर रही हो? आप खुद देख रही हैं मैडम, भूत पकड़ लिया तो नाचना और खुद अपने आप को मारना, there is every possibility for being possessed.
Hmm, okay. आप शराब पीते हो?
हाँ पीता हूँ।
क्यों पीते हो?
किक के लिए।
मस्ती करने के लिए दम भी चाहिए।
तो ये किक और दम अदर टाइम में क्यों नहीं दिखता? क्योंकि ड्रिंक करने के बाद आपका सबकॉन्शियस माइंड एक्टिवेट होता है, आपके अंदर छुपी हुई एनर्जी को वो पंप करता है। इसी तरह माइंड हाइपर एक्टिवेट होने से सामने वाले के बारे में ज्यादा सोचते हैं और ऐसा होता है। ओके, कुछ पल के लिए भूत है ये मानते हैं, आदमी भूत बनके अपने मारने वाले को मारता है ये मानते हैं, तो मरने वाले ने भी भूत बनकर उस मारने वाले भूत से बदला लेना चाहिए। रोज इतने मर्डर्स होते हैं, बॉम्ब ब्लास्ट होते हैं, कल्प्रिट सब जेल में रहते हैं, उनके हाथों से मरने वाले लोग भूत बनकर अपनी मौत का बदला क्यों नहीं लेते? ये क्रिमिनल्स बाहर नॉर्मल आदमी की तरह घूमते हैं। अगर ऐसा हो जाता तो हमारा समाज कब का सुधर चुका होता। ये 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 है ये है सबसे बड़ा भूत। ये कचरा दिमाग में भरकर ऐसे ही डरते रहोगे। पहले इसे कंट्रोल करो तो बाकी का डर निकल जाएगा। इसीलिए ऊपर वाले या नीचे वाले पर भरोसा करना छोड़कर अपने आप पर भरोसा करो।
रुक जाओ चित्रा, तुम्हारी स्पीच बहुत अच्छी थी, लेकिन आत्मा होती है, तुम्हें इसका अनुभव नहीं है इसलिए तुम ऐसा कहती हो।
Thank you.
सच तब तक झूठ ही लगता है जब तक वो सामने न दिखाई दे।
नो वे, मैं इस पर भरोसा नहीं करती। Anyway, thanks for compliment.
<laughs> तुम भी एक दिन मेरी बात पर भरोसा करोगी चित्रा।
हैंडीक्राफ्ट्स बहुत अच्छा था ना?
सिर्फ देखने के लिए, यूज करने के लिए नहीं।
क्यों बेबी, तुम मुझे यूज करना चाहती हो?
हाँ?
ऑफर बहुत है मेरे पास, सिर्फ एक बार ट्राई करो।
हाँ।
मेरे साथ साथ चार फ्री भी मिलेंगे तुम्हें। <laughs>
बेबी को ट्राई करने से पहले बेबी की साइज क्या है मालूम करना चाहिए यार।
चित्रा जाने दे, जाने देना।
तुमको मेरी साइज पता करनी है? एक नंबर।
आ चित्रा,
तेरी तो, तूने मेरे ऊपर हाथ उठाया?
हाँ, ये सवाल मुझे पूछना चाहिए। चूड़ियां क्यों नहीं पहन लेते हाथ में?
चल मैं तुझे मर्द की ताकत दिखाता हूँ।
हम्म,
तू कौन है बे?
सेंसर बोर्ड, तुम जो कर रहे थे ऐसे सीन मुझे बिल्कुल पसंद नहीं, कट कर दूंगा।
हाँ तो
ए, चलो निकलो, जाओ।
Thank you.
एक मिनट रुकना, मैं अभी आता हूं। ये लो चॉकलेट.
ये ये तो thanks के लिए मुझे आपको देना चाहिए।
<laughs> It's okay baby, you looks like my sister. उसे चॉकलेट बहुत पसंद है, don't worry. मैं जानता हूं कि समय खराब है, तुम सोच रही होगी कि मैंने इसमें कुछ मिलाया है, लेकिन ऐसा नहीं है। चाहो तो मैं भी इसे खा सकता हूं।
अरे रे, ऐसा नहीं है। I am Chitra, Wesley college में असिस्टेंट प्रोफेसर का काम कर रही हूँ।
I am Shanmukh, वैसे मैं एक बिजनेसमैन हूं। हम कहीं बैठ के बात करें?
श्योर।
मुझे तुम्हारा अंदाज पसंद आया। <laughs>
uh, सच में आपकी सिस्टर मेरी जैसी लगती है?
सॉरी, मेरी सिस्टर तुम्हारे जैसी थी।
तो अब ओह, I am sorry.
It's okay, अब तुम तो हो ना।
हम दोबारा मिलेंगे sir, bye.
hmm, see you soon. Hmm, bye Chitra. Hmm, <laughs> अब आज से चित्रा हमारे कंट्रोल में रहेगी।
कौन है? आ, आ,
कौन है? कौन है वहां? कौन है? कौन है वहां? कौन है?
छी, तुम लड़की हो क्या?
ए, लड़की पे हाथ क्यों उठाया? क्यों मारा?
ये लड़कियों पे जबरदस्ती हाथ डाल रही है, इसलिए मैंने उसे चाटा मारा।
एक लड़की दूसरी लड़की पर दोस्ती से हाथ डाले तो उसमें गलती क्या है?
गलती क्या है? दोस्त के कमर में हाथ डालना ये अच्छी बात है? लड़कियों को सरेआम कहीं पर भी छूना अच्छी बात है? उसका शरीर तो एक लड़की का है, लेकिन सोच पूरी मर्द की तरह है।
अंकल मैं वैसी लड़की नहीं हूँ।
हाँ तुम वैसे ही हो।
क्या बोल रही हो?
वैसे ही हो तुम। कल हॉस्टल में। कौन है? कौन है? चित्रा,
आजा।
Chitra, leave me.
तो तो थोड़ा सा थोड़ा सा आजा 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 आजा।
नहीं चित्रा, चित्रा
मस्ती करेंगे।
नहीं चित्रा, छोड़ दो मुझे प्लीज। चित्रा प्लीज छोड़ दो मुझे,
आजा आजा आजा, मस्ती करेंगे।
छोड़ दो चित्रा। नहीं चित्रा
आजा
छोड़ो चित्रा, नहीं।
आजा
ये, ये, अरे ये क्या हो रहा है? ये क्या हो रहा है? आप लोग क्या कर रहे हो?
तुमने देखा क्या?
जो भी इसने किया, वो एक लड़की होने के नाते मैं बाहर नहीं बता सकती।
तो ये बीमारी है क्या?
बीमारी नहीं है, शौक होता है कुछ लड़कियों को इस तरह की हरकत करने का। उन्हें लड़कियां ही पसंद आती हैं।
हाँ ये सच है।
अब सुने ना,
सुने ना,
सुने ना, इतने दिन से तुम कहाँ गायब थी? दे, देखो देखो ये लोग कैसी कैसी बातें कर रहे हैं। तुम बोलो ना, सच क्या है?
चित्रा, ये लोग जो तुम्हारे बारे में कह रहे हैं सब सच है।
सच है?
हाँ सच है, ये जो कह रहे हैं सब सच है। सबको लगता है मैं हॉस्टल छोड़ के चली गई, लेकिन मैं तुमसे दूर जाना चाहती थी। इसका कारण तुम हो चित्रा। हॉस्टल में लड़कियों को चोरी चुपके देखना, शैडो की तरफ फॉलो करना, उनको सीड्यूस करने की कोशिश करना। हॉस्टल की हर लड़की तुमसे दूर जाना चाहती थी, तुमसे डरने लगी थी वो। हॉस्टल में हर रात लड़कियों की चीखने की, रोने की आवाजें आती थी।
छोड़ो Chitra, please please leave me.
Chitra,
please leave me. No Chitra,
Chitra, ए चित्रा, कहाँ हो तुम?
यहाँ आ जा।
चित्रा,
आजा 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 आजा।
चित्रा, ये क्या कर रही हो तुम?
किचैक।
किचैक क्या है ये? नया गेम है क्या? चलो यार चलते हैं।
मैं नहीं आऊंगी। किचैक।
ए चित्रा, तुमसे कहा था ना कि इस तरह की मस्ती बिल्कुल मत करना। चित्रा, तुम मानोगी नहीं क्या?
किचैक।
तुम मेरे बारे में नहीं जानती हो। चलो सोने चलते हैं। चित्रा, ये बहुत ज्यादा हो रहा है। चित्रा, प्लीज मुझे कुछ मत करना।
तुम मेरी कजिन सिस्टर लगती हो क्या, जो मुझे वार्निंग दे रही हो?
चित्रा, तुम अपने हद पार कर रही हो।
हद क्या है? मैं तेरी आंखें फोड़ दूंगी।
नहीं चित्रा,
सोने के लिए बुला रही थी ना, चल सोते हैं।
ऐसा मत करो चित्रा, प्लीज।
आ, चल।
चित्रा, प्लीज प्लीज मुझे छोड़ दो। चित्रा,
छोड़ दो। उससे कहना छह मर्द भी वार करे तो मैं उन सबको संभाल सकती हूँ। वो मेरा क्या कर सकती है? मुझे क्या अपने जैसा समझा है उसने? जीत हमेशा मेरी होती रहेगी। खिचैक फाड़ दूंगी, मार डालूंगी। हाँ? हाँ।
उस दिन मैंने चित्रा को नहीं, चित्रा के अंदर बसे राक्षसनी को देखा था। तुम्हें भूतनी ने पकड़ लिया था। वो क्यों पागलों की तरह हरकतें कर रही है, मुझे समझ नहीं आ रहा था। वो क्या कर रही है उसे ही नहीं मालूम था। अनाथ की तरह पली हुई चित्रा की ये बात अगर आपको पता चल जाती तो चित्रा फिर से अनाथ हो जाती। यही सोच के मैं हॉस्टल से चली गई।
ए, कौन है?
सिर्फ चित्रा के लिए मैं हॉस्टल में आया जाया करती थी।
कहाँ जा रहे हैं हम? बिना बताए मंदिर लेकर आ गई मुझे।
तुम्हारे दर्द को कम करने वाली मेडिसिन है यहाँ।
मेडिसिन मंदिर में मिलेगी?
तुम्हारे दर्द की करेक्ट मेडिसिन, तुम्हें समझने वाला लाइफ पार्टनर। हाँ चित्रा, इससे तुम्हारा अकेलापन दूर होगा और तुम्हें शांति मिलेगी। ये ज्योतिष तुम्हारी सही कुंडली बनाएंगे बेटा।
ज्योतिष मैम, मैं इन सब पर भरोसा नहीं करती।
तुम यकीन करो या ना करो, लड़के वाले यकीन करते हैं इस पे।
तो क्या?
कुंडली बनाने के लिए तुम्हारी सही डेट ऑफ बर्थ पता नहीं है, इसलिए नाड़ी ज्योतिष के पास लाई हूँ।
बेटी, यहां पर अपना अंगूठा लगा दो।
मैं पढ़ी लिखी हूँ स्वामी, दस्तखत कर सकती हूँ।
फिर भी आपको अंगूठा ही लगाना पड़ेगा।
ये क्या नॉनसेंस है?
Six sense. कई सालों पहले अगस्त्य महामुनि ने अपने दूरदृष्टि और दिव्य दृष्टि से मनुष्य के भविष्य को जानने के लिए जो शास्त्र लिखा वही है ये। मनुष्य के जीवन में क्या क्या घटित होगा उसे आसान तरीके से समझाया गया है। इस वेद के माध्यम से सिर्फ मनुष्य के अंगूठे को देखकर ही उसके पूरे जीवन की जानकारी प्राप्त की जा सकती है।
हाँ, अपने से बात करके अपने बारे में बताने वाले गार्जियन के बारे में सुना था।
मैं अपने ज्ञान से अगर तुम्हें अपने पक्ष में कर लिया तो मैं महागुरु, अगर तुमने अपनी बातों से मुझे अपने पक्ष में कर लिया तो तुम महागुरु। ओम नमः शिवाय। सुनो चैतन्य।
जी स्वामी जी।
हम्म आपके अंगूठे के निशान के अनुसार ये रहा तामपत्र। मैं तामपत्र में लिखी हुई बातों को पढ़ता हूँ, हाँ या नहीं में जवाब दीजिएगा। जिस तामपत्र से आपका जवाब मेल खाएगा वही आपका तामपत्र होगा। आपका जन्म जनवरी महीने में हुआ है।
नहीं।
आपकी शादी हो गई है।
हाँ? हाँ, नहीं।
हम्म आप शिक्षा देने वाला काम कर रही हैं।
हाँ।
हम्म आपकी उम्र अभी तीस साल है।
नहीं।
यहां जितने भी तामपत्र हैं सब ढूंढ लिया, लेकिन आपके बारे में कुछ भी नहीं पता चला। महाशिवरात्रि में वैदेश्वरी मंदिर जाइए, वहां आपकी कुंडली मिल सकती है।
हम्म,
क्यों हंस रही हो चित्रा?
हमारी जिंदगी एक ताम्रपत्र में है, ये सुन के।
बहुत सालों से मेहनत करके तुमने रिसर्च की, लेकिन उसका सर्टिफिकेट एक छोटे से कागज में ही होगा ना चित्रा। तुम्हें तो पता है इंसान की जान भी छोटे से धड़कन में बसी होती है। आज तुम्हें इस पर हंसी आ रही है, लेकिन तुम्हें कल इस पर यकीन होगा चित्रा।
It is the right time for the mind reading. ये स्थिति हमारे लिए अनुकूल है। अब हम चित्रा के माइंड को डिकोड कर सकते हैं। ये कौन है?
आ, ये हमें हिम्मत दिलाने के लिए आए हैं।
हिम्मत नहीं सर, डर। क्यों? चित्रा के अंदर आत्मा घुसी हुई है क्या? इनका कहना है कि भूत की वजह से यह सब हो रहा है।
डॉक्टर, इज्जत से बात करो।
लोगों को डरा कर सिर्फ पैसे कमाते हैं तुम्हारे जैसे लोग।
तुम भी तो वही काम करते हो, तभी तो तुम रईसों की जिंदगी जीते हो।
ए, चुपचाप यहां से निकल जाओ, जाओ यहां से।
अरे क्या कर रहे हैं?
आ, ये क्या, ब्रेन तो नॉर्मल है, फिर ये एबनॉर्मल बिहेव क्यों कर रही है? डॉक्टर, पल्स रेट चेक किया?
नॉर्मल है सर, नॉर्मल है।
हार्ट बीट नॉर्मल?
डॉक्टर,
देखो कैसे शेर की तरह कूद रही है, एक बदन में दो आत्मा कैसे लड़ रही है देखो। अगर एक बदन में दो आत्मा होगी तो देखो क्या होगा। वो तब तक शांत नहीं होगी जब तक उसके बदन से दूसरी आत्मा नहीं निकल जाएगी। हमें कुछ भी करके उसके शरीर से एक आत्मा को निकालना होगा, वरना उसकी जान भी जा सकती है।
हे हे, नॉनसेंस, तुम कह नहीं भी यहां से।
इनकी बात का बुरा मत मानिए प्लीज।
मैं बुरा नहीं मानूंगा, लेकिन अगर आप लोग मेरी बात पर ध्यान देंगे तो चित्रा बच जाएगी, क्योंकि चित्रा के शरीर में दो आत्माएं हैं, दो आत्माएं हैं। ओम नमः शिवाय।
सॉरी सर, अभी इस वक्त हम इसके माइंड को बिल्कुल नहीं पढ़ सकते। अच्छा ये होगा कि हम इसे किसी बेस्ट साइकियाट्रिस्ट के पास ले चलें।
साइकाइट्रिस्ट?
Chitra and team, या excuse me, come on take this.
Yes.
Actually क्या है ना, इंडिया से दो सुंदर लड़कियां आ रही है, तो इस हफ्ते एक को पटाऊंगा, अगले हफ्ते दूसरी को पटाऊंगा। देखते रहना, दोनों को बदल बदल के डिस्कोथेक ले जाऊंगा। मेरे गुरु ने भी कहा था कि दो लड़कियां तुम्हारी जिंदगी में आएगी, फिर तुम्हारी जिंदगी बदल जाएगी। कुंजू को बब्बन इस दुनिया में एक ही है और वो मैं हूं। तुम बस मेरा कमाल देखते जाओ।
Chitra, coffee?
Hey you baby, I love you, come.
ए, तुझे इस तरफ मारा है।
इतनी जोर से मारा समझ में नहीं आ रहा मैडम।
ए पागल,
आ?
हे, कौन है रे पागल?
आ? आ, आ,
आपको नहीं, लालकोट वाले को बोला मैडम।
हाँ आ?
हाँ, जैसे हम नहीं जानते पागल कौन है,
ये क्या, ये तो मेरी तारीफ कर रही है, लगता है मेरे कैरेक्टर को पहचान गई है। कोई बात नहीं मैडम, मैं अपना कैरेक्टर बदल दूंगा।
Let's move Chitra.
है ना? आए हुए गेस्ट को welcome बोल के रिसीव करना चाहिए, I love you बोल के नहीं।
हाँ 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 ठीक है, ऐसा है, चलो चलो।
लगेज लेके आओ।
लगेज लगेज पे होने के बाद भी फ्रेश लग रही है ये।
उसकी चप्पल भी फ्रेश है।
दीदी क्या है वो, आप ज्यादा ही फॉरवर्ड लग रही हो।
बहुत ज्यादा फॉरवर्ड ना जाए तो बहुत बैकवर्ड समझेंगे। तुम इंग्लिश सही से बोल सकते हो या हिंदी में ही बात करोगे?
आ,
तुम्हारा नाम क्या है?
कुंजुकू बब्बन दीदी।
आ?
कुंजुकू बब्बन कहा?
क्या कुंजू को?
कुंजुको बब्बन दीदी, बब्बन दीदी।
आ, दीदी को हटा के पूरा नाम बता।
कुंज का बब्बन।
हाँ दीदी समझ गई।
ये तो बंदर के जैसा नाम है। पैदा होते ही तुम्हारे माँ बाप ने बिल्कुल सही नाम चुन लिया।
तुम तो कुछ ज्यादा ही स्ट्रेट फॉरवर्ड हो बेबी। मैं पिछले बारह सालों से यहाँ रह रहा हूँ, मैक्सिको से शिकागो तक हर जगह जानता हूँ मैं।
तुम तो घुमाने वाले लग रहे हो।
अरे तुम तो बहुत बाल की खाल निकालती हो यार।
आने वालों को रिसीव करने के अलावा तुम्हारा कोई काम नहीं है, नीलकंठ जी ने बताया था।
वो जाने दो ना बेबी, अमेरिका में कालों से दूर रहना चाहिए, समझिए आप।
हाँ ऐसा?
हाँ
ए सुवर्णा, चल चल जल्दी चल, भाग भाग भाग।
बेबी, पक्का पिछले जन्म में तुम मर्द रही होगी। क्या नजर पाई हो तुम, ऐसी नजर तो मर्दों की होती है।
Excuse me,
Yes ma'am, how may I assist you?
I need to know the detail about the lake side murder of the Indian man.
Do you have any details, like when it happens or which place?
Uh, no.
In that case, we can't help you. You don't share those details. If you want any clarification, there is an Indian breed officer here. He may help you. Chitra, क्या कहा पुलिस वाले ने?
ये मेरी लाइफ से जुड़ा हुआ मामला है, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगी।
चित्रा, क्या हुआ चित्रा?
मैं घर जाना चाहती हूँ, यहाँ डर लग रहा है।
दर्द हो रहा है क्या?
नहीं, डर लग रहा है। जीत के लिए सात समंदर पार करके यहाँ कहीं मंजिल तक ना पहुँच पाई तो।
ओ, ओ, ये क्या बेबी, हमेशा अमेरिकन रेडियो जॉकी की तरह पै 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 करते रहती हो और आज पार्क में लगे स्टेचू की तरह शांत खड़ी हो, आखिर बात क्या है?
हाँ, सिचुएशन देखकर कॉमेडी करनी चाहिए, फ्रस्ट्रेशन पर नहीं।
मुझे समझ में नहीं आ रहा है क्या इरिटेशन है क्या फ्रस्ट्रेशन, आखिर बताओ तो सही। फ्लैशबैक में जाता हूँ। हाँ, हाँ, हाँ।
आ, आ, अरे रे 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 बेबी, तुमने मुझे एक हिंदी सिनेमा की कहानी बताई थी।
हम्म,
अब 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 कूल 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 बेबी, मेरा आइडिया यह है कि हम बर्थ से नहीं बल्कि डेथ से शुरू करेंगे।
ए बब्बन, तुम्हें भी दिमाग है यार।
क्या है? चला, मेरा दिमाग तो बहुत कमजोर है, मैं तो आइंस्टाइन को भी भोला भाला समझता हूँ।
सर पे बाल ना हो तो उसे टकला कहते हैं, तू भी आधा टकला है समझा?
तुम टेंशन में भी मुझे डोमिनेट करना नहीं छोड़ोगी ना?
ए, फालतू की बात छोड़ो और काम की बात करो।
आ, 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 आ।
ऐसे कैसे पूछताछ कर सकते हैं?
अरे रे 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 रे, देखो रास्ता कितना भी मुश्किल हो पर मंजिल पे पहुंचना बहुत जरूरी है बेबी।
हाँ?
मेहनत करने के लिए एक चमचे के होने की बहुत जरूरत है, और वो चमचा कहाँ मिलेगा?
हाँ?
कहीं वो चमचा मैं ही तो नहीं हूँ?
हाँ?
आ?
क्या कहा? ए?
हाँ?
ए? हाँ मैं ही हूँ वो।
हम्म।
ओ हाँ, लास्ट वीक जब मैंने एक फ्लावर वाले को टेस्ट किया था तो वहां कुंज को कुंज को don't worry कुंज को।
हाँ।
ए ए ए पागल, अगर तू हटेगा नहीं तो मैं कैसे ऑर्डर दूंगा यार?
क्या कहा बता?
आ? तेरी समझ में आ गया क्या?
भैया मुझे डांट सुने बहुत दिन हो गया, वापस डांटो ना भैया।
आ? तुम्हें डांट करना पसंद है तो मैं डांटना शुरू करता हूं। वेल्डिंग शॉप के सामने फोटो भेज देने वाले पागल हो तुम, मटन शॉप के आगे मिठाई मांगने वाले बेवकूफ हो तुम, और डांटू क्या?
आ, बस करो भाई।
अरे रे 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 रे, क्या कमाल की अंगूठी पहने हो, सोने का ब्रेसलेट भी है, गले में चेन है, क्या बात है। काम क्या करते हो यार, हमें भी बताओ।
कंस्ट्रक्शन फील्ड है भाई,
कंस्ट्रक्शन फील्ड, क्या क्या बनाते हो, क्या क्या बेचते हो?
ईयरली दस हजार से ज्यादा बनाता हूं भाई।
क्या दस हजार से ज्यादा बनाते हो? दस हजार से ज्यादा कस्टमर है क्या?
अब कस्टमर क्या, ओनर भी होंगे।
अरे तुम तो बहुत ग्रेट इंजीनियर हो यार।
ग्रेट इंजीनियर नहीं, ग्रेव इंजीनियर।
Grave engineer? आखिर तुम बनाते क्या हो यार?
कब्र भाई।
कब्र बनाते हो?
हाँ कब्र, और क्या।
अरे यार इतने प्यारी शक्ल के हो, मैंने तुम्हें सिविल इंजीनियर समझा, तुम कब्र बनाते हो?
आश्चर्य हुआ क्या? ये देखिए, सिंगल कब्र, जुड़वा कब्र, मेल और फीमेल कब्र, और ये तो दांत के डॉक्टर की है, इसलिए स्माइलिंग कब्र, विमान की कब्र भाई।
हैं? हाँ? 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 ओ, ओ विमान यात्रा में मरने वाले के लिए है ना?
वाह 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 वाह, आप तो बहुत तेज हो भाई। किस गांव के हो आप बताओ? है?
मैं गंगा के उस पार का हूं।
हाँ, मैं इस पार का, आप उस पार के, क्या जोड़ी है। वाह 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 भाई, मजा आ गया।
क्या बात है, जोड़ी बन गई। अब अपना नाम तो बताओ।
गजरा है भाई।
गजरा। <laughs> गजरा ये कैसा नाम हुआ यार? गजरा नाम कोई रखता है क्या? अजीब सा नाम है।
तुम्हारा नाम?
कुंजकू बब्बन।
ऐसा लगता है किसी चाइनीज फिल्म का नाम हो भाई।
पता नहीं क्यों सब लोग सुन के यही कहते हैं यार। क्या क्या?
It's value. ये मेरा बिजनेस कार्ड है, इसमें मेरा नंबर है, फोन करना। बाय कुंचकू।
देखो बेबी, उसका फोन नंबर इस कार्ड में है, मैं उसको अभी फोन करता हूं, ठीक है?
हम्म,
हेलो
हेलो हेलो गजरा, एकदम फूलों जैसा नाम रखा है यार।
कौन?
अरे क्या यार इतनी जल्दी भूल गया, मैं तुझे डांटा था। कुंजकू बब्बन, it's me.
अच्छा तुम हो, इसका नाम चाइनीज फिल्म जैसा है।
अरे यार अब ये सब मस्ती वस्ती छोड़ो, सुनो मुझे तुमसे एक मदद चाहिए, मैं तुमसे कहां और कब मिल सकता हूं ये बताओ, समझे?
क्या बोलना चाहते हो भाई?
अरे पागल, इतनी देर से मदद मांग रहा हूं फिर भी बोल रहा है क्या बोलना चाहते हो भाई। अरे ये सब नहीं, मिलना चाहता हूं तुमसे, बताओ।
साइड पे आ जाओ भाई।
साइड में आ जाऊं? साइड कहाँ है?
अरे गजरा फूल कहाँ हो तुम? अरे कहाँ छुप गए हो? अरे यार साइड पे बुला लिया। अरे गजरा कहाँ हो यार? सॉरी दीदी। अरे ये क्या है? ये की बहुत डर लग रहा है। वो ये क्या साइड है यार? इस साइड में क्यों बुलाया यार? पागल कहीं के डरा दिया मुझे, मर जाता मैं। खैर छोड़ो, मुझे अगर किसी इंडियन की कब्र के बारे में जानना है तो कैसे जान सकता हूँ?
हाँ वो तो कॉन्फिडेंशियल है भाई, डिटेल्स सारी अमेरिकन सेमेटोरियल में है भाई।
हाँ, ऐसा क्या?
हाँ, नॉर्मली डिटेल्स मिलना बहुत मुश्किल होता है। कोई दूसरा काम है?
इसको कैसे फंसाऊं? आइडिया। आ, शाम को अगर पब में मिले तो चलेगा?
आ पक्का।
आ, आ।
आ। बताओ दीदी। हैं? आ, ओ, आ, आपकी प्रॉब्लम मैं सॉल्व करूंगा दीदी। अमेरिकन सेमेटोरियल से सारी डिटेल्स मैं आपको ला कर दूंगा दीदी। हाय, ये देखिए, अमेरिका में जितने भी इंडियन कब्र हैं उनकी डिटेल्स।
और जिनकी फोटो नहीं है वो?
फोटो नहीं है तो क्या हुआ, एड्रेस पे चलेंगे, कुछ ना कुछ डिटेल्स मिल जाएगी वहां से हमें।
हेलो हेलो चाचा जी, आपकी बात मानकर मैं चित्रा को शैडो की तरह फॉलो कर रहा हूँ।
अरे वो तो आसान है, सावधानी से फॉलो करना। ये केस बहुत टेढ़ा है।
टेढ़ा है तो?
उसके शरीर में एक मर्द आते जाते रहता है।
अरे ये क्या, मैं तो उसके घर आता जाता रहता हूँ, वो कैजुअली बात करती है। चित्रा क्या स्प्लिट पर्सनैलिटी है?
हाँ, स्प्लिट पर्सनालिटी।
जब आत्मा आएगी तो मैं उसे कैसे पहचानूंगा?
जब आत्मा आती है तो चेंज दिखता है।
अरे बाप रे, मुझे तो बहुत डर लग रहा है चाचा जी।
हम्म, तो इंडियन गर्ल हो तुम।
Thank God. Indian officer.
Indian breed, लेकिन इंडियन नहीं। बात क्या है?
मेरा नाम चित्रा है। मैं आ, हाँ,
हम्म, जया चित्रा या ज्योति चित्रा? ए, जस्ट जोकिंग।
मैं जोक और सिगरेट पसंद नहीं करती।
तुम्हें पसंद नहीं तो मैं इसे छोड़ दूं या इसे फेंक दूं? <laughs> न तुम मेरी वाइफ लगती हो और न मेरी गर्लफ्रेंड। ओके कूल। ये बताओ किस काम के लिए आई हो?
मुझे लेक साइड में हुए मर्डर के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए।
<laughs> तुम्हें क्या लगता है ये इंफॉर्मेशन सेंटर है? नहीं, ये इन्वेस्टिगेशन सेंटर है। खैर ये बताओ किसका मर्डर?
मैं वैजाग में असिस्टेंट प्रोफेसर का काम करती हूँ। कुछ दिनों से सपना आ रहा है कि एक आदमी को एक लेडी मारती है। वो मर्डर जिस प्लेस में हुआ था वो यही है। मुझे उस मरे हुए आदमी की डिटेल्स चाहिए थी।
<laughs> <laughs> जोक है।
सर, जोक नहीं है, मेरी लाइफ का सवाल है।
ठीक है ठीक है। <laughs> उस आदमी का नाम जानती हो?
नहीं जानती।
फोटो है कोई उसका? उस आदमी को आइडेंटिफाई करने के लिए कोई क्लू है क्या?
नहीं,
है? जो तुम बोल रही हो वो जिंदा है या नहीं?
मैं नहीं जानती।
तुम गलत जगह पे आई हो। तुम्हारी मंजिल दो मील पे है, मेंटल हॉस्पिटल। वहां जाकर अपने पागलपन की कहानी सुनाओ, वही सुनेंगे।
यहाँ एक इंसान की जान चली गई है, आपको कहानी लग रही है?
एग्जैक्टली. हिंदी में इसे नानी की कहानी कहते हैं और इंग्लिश में कॉक एंड बुल की स्टोरी कहते हैं। मेरी राय से तुम्हें हॉलीवुड में कहानी सुनानी चाहिए, ज्यादा डिमांड होगी।
Sir, give respect.
हे, अब तक बहुत रिस्पेक्ट दे दिया, अब चुपचाप निकल जाओ यहां से।
ए, तुम्हारी हर बात मानने के लिए मैं तुम्हारी वाइफ नहीं हूँ और गर्लफ्रेंड भी नहीं हूँ। मेरी बात को कहानी बताने वाले तुझे मैं
ए, मेरे से उंगली उठा के बात कर रही है तू?
हम्म
चल निकल, निकल बाहर, दोबारा मेरे एरिया में दिखाई मत देना।
चित्रा। हाय, जो हुआ मैंने देखा, उसने आपसे कुछ ज़्यादा ही रूडली बिहेव किया ना, उसके लिए I am really sorry. Oh sorry, मैं कौन हूँ मैंने बताया ही नहीं। I am संयुक्ता, इस विंग में as a special officer work कर रही हूँ। आप बुरा ना माने तो एक बात पूछूं? आंखों के सामने वाले आदमी को भाव न देने वाले इस जमाने में आप सपने में आए आदमी के बारे में इतना क्यों सोच रही हैं?
जिसे ढूंढ रही हूँ वो इंसान और कोई नहीं, मेरे फादर हैं।
फादर?
अ, मेरे फादर को किसी ने बेरहमी से मार दिया, वो कौन है यही ढूंढने के लिए मैं आई हूँ।
फादर से रिश्ता ही ऐसा होता है। आप कहाँ रहती हैं?
डेलवर में।
आपका केस सॉल्व होने तक अगर आप बुरा ना माने तो आप मेरे पास रह सकती हैं। आपको लग रहा होगा कि मैं आप में इतना इंटरेस्ट क्यों ले रही हूँ। इतनी दूर से आई किसी लड़की का इस तरह सड़क पे घूमना मुझे अच्छा नहीं लग रहा, वो भी फादर के लिए। ऊपर से कॉप से भी कोई तकलीफ नहीं होगी आपको। मैं आपको फोर्स नहीं कर रही हूँ, आपको मंजूर हो तो आ सकती हैं।
ओके, वाओ, ब्यूटीफुल।
हटो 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 लेडीज।
उफ,
वाह क्या बंगला है।
कौन है ये पागल?
बेबी इसको समझा दो मेरे बारे में ऐसा ना बोले।
मैं बताती हूँ।
हाँ बोलो।
ये सब यूज होने वाला लगेज और ये यूजलेस।
हाँ आ?
ओह
यही ठीक थी। चलो अब चलो चलो।
या
कैसी लड़कियां ये, इतने कम कपड़े पहनती है लेकिन लगेज में देखो तो क्या क्या भरा पड़ा है। ए भगवान कहां फंसा दिया मुझे।
hi, <laughs> coffee.
Hey hi, thank you. मुझे ऐसे मॉर्निंग में सनराइज देखते हुए कॉफ़ी पीना बहुत अच्छा लगता है।
Oh I see. और क्या क्या पसंद है तुम्हें?
Swimming, piano.
ए, मैं मेरी पसंद नहीं पूछ रही हूँ, तुम्हारी पसंद।
हाँ।
हाँ।
हम्म।
<laughs>
अच्छा बताओ, तुम क्या क्या पसंद करती हो?
आ, जो तुमने बताया, प्लस फ्रेंड्स के साथ घूमना।
फ्रेंड्स, बॉयफ्रेंड्स या girlfriends?
No boys, only girls.
किचैक, मैं भी वैसी हूँ, गर्ल्स को ज्यादा पसंद करती हूँ।
हम्म, क्या?
हम दो हम दोनों का टेस्ट एक ही है बस।
चित्रा, हम सब तुम्हें इसी तरह सपोर्ट करते रहेंगे, समझी? आप बस इसी तरह हंसते रहना।
तो फिर पहले तुम ये आप कहना बंद करो।
ओह
पंच।
आ, चित्रा, हाँ, ब्रेकफास्ट रेडी है।
कम या कमिंग।
चित्रा, हम यहाँ पर तुम्हारे सपने में आए हुए व्यक्ति के लिए आए हैं या तुम्हारे पिताजी के लिए?
हम्म, सपने में आए हुए व्यक्ति के लिए।
तो तुम्हारे पिताजी कहाँ हैं?
सच कहा,
लेकिन तुमने मुझे बताया क्यों नहीं?
मुझ पर संयुक्ता के अलावा किसने भरोसा किया? मैं तुमसे सिंपैथी नहीं, बस सपोर्ट चाहती हूँ।
आहा, लेकिन संयुक्ता को क्यों बताया?
हमें उससे हेल्प चाहिए, उसे सच बताना पड़ेगा।
आ, जाने दो, तुम्हें तुम्हारे पिताजी का नाम नहीं पता?
वो मुझे नहीं पता, माँ से पूछना पड़ेगा।
व्हाट? ए चित्रा, लेकिन तुम्हारे सपने में तो एक आदमी की मौत दिखती है ना?
हम्म, सिर्फ ये सच है।
सच में? Can we use your home for quiet practice?
Of course, feel free.
Thank you.
Thank you.
अरे यार, अरे यार ये सब क्या अच्छी, ये सब घोस्ट वाले गाने। ये घोस्ट कहीं मुझे देखकर तो नहीं आ गया? मेरी सुंदरता देखकर मोहित तो नहीं हो गया वो? ए बेबी, हेलो, तुम्हें भी ये गाना सुनाई दे रहा है क्या?
क्या पागलपन है यार। बेबी बेबी, हे बेबी बोलो ना, क्या हुआ तुम्हें? हे बेबी, तुम्हें क्या सच में डर लग रहा है या फिर मुझे डराने के लिए ऐसे बैठी हो? वैसे मैं डरने वालों में से नहीं हूँ। हाँ, बाल बिखरा के बैठी हुई लड़कियों को छेड़ना नहीं चाहिए। अरे बाप रे, यहाँ नहीं है, कहाँ चली गई? अरे बाप रे, मुझे बहुत डर लग रहा है। अरे बेबी तुम यहाँ खड़ी हो क्या? क्यों बेबी तुम फिर से वहां जाकर खड़ी हो गई? क्या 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 तुम मुझे डरा क्यों रही हो? अरे बेबी बेबी मैं, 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 मुझे बहुत डर लग रहा है। मुझे यहाँ अमेरिका छोड़कर सीधा अपने गांव भाग जाना पड़ेगा, मुझे कोई नहीं बचा पाएगा। हे राम, मेरी सुंदरता को देख के बंगले के अंदर भूतनी आ गई। ये ये तीन और, अरे बाप रे, डरो मत, मैं भूत नहीं हूँ, मैं भूत नहीं हूँ। ये सब क्या है बेबी? तुमने मुझे इतना क्यों डराया?
तुम कहाँ चले गए थे?
पहले क्यों नहीं बताई तुम कि तुम्हें नींद में चलने की आदत है?
मैं तो बाथरूम में गई थी, लेकिन तुम क्यों दौड़ भाग कर रहे थे?
अरे यार, तुम बाथरूम करने गई थी, मुझे तो ऐसा लगा बर्मा वालों ने हमला कर दिया। ये सब जरूरी था क्या? आ,
तुझे बाथरूम जाना है क्या?
वो तो मेरी पैंट भी हो गई।
छी, पागल कहीं का।
आ? ओ।
ए, आ, आ, कौन है आप?
हम्म,
मैंने आपको पहले कभी नहीं देखा।
ओह, तुम मेरे लिए नहीं आए हो? I am Chitra.
I am uncomfortable, हाथ हटाएंगे प्लीज।
क्यों लड़कियों के घर के आगे फूल छोड़कर जाते हो? हमें अनकंफर्टेबल फील नहीं होता?
हाँ देखिए, आप ऐसे क्यों बात करिए? मुझसे तू तड़ाक से कोई बात नहीं करता। आप अपना हाथ हटाइए, मुझे जाने दीजिए।
ए, कहाँ जा रहे हो? इधर आओ। बहुत ज्यादा बोल रहे हो। हाँ हाँ, क्या बोल रहे थे? क्या बोल रहे थे तुम?
देखिए, आप ऐसे लड़कों की तरह बातें मत कीजिए। ऐसे लड़कों की तरह बातें करेंगे तो कोई भी आपको लड़की नहीं मानेगा। आप समझ रही हैं ना मैं क्या बोल रहा हूँ?
क्या?
शायद मैं आपको समझा नहीं पा रहा हूँ। समयो समयो,
ए, किसे बुला रहे हो? हाँ, समयू को क्या बुला रहे हो?
देखो समयू आ गई।
राजेश!
समयू देखो ना, ये अब तुम्हें जो भी पूछना है इसे पूछो।
Hey Chitra, what happened? He is my friend Rajesh, जाने दो।
फ्रेंड है तो फ्रंट डोर से आना चाहिए, ऐसे बैक डोर से आएगा तो लोग चोर बोलेंगे इसको।
हेलो मैडम, चोर किसे कह रही है? मैं बहुत पैसे वाला हूँ।
ओह, तुम पैसे वाले चोर हो।
अरे कौन है ये?
हे कम ऑन, मैं संभालती हूँ चित्रा।
पहले ये बताओ कि ये है कौन? एक नंबर की नकचढ़ी है, हमेशा गुस्से में ही रहती है।
हे, इसका नाम है चित्रा, मेरे साथ रहती है ये।
ओह, बॉडीगार्ड है। तुम्हारी माँ ने इसलिए बुलाई हो क्या? अब समझा।
इसे सिर्फ अपने साथ रहने के लिए यहाँ बुलाया है।
ओहो,
हम बाहर मिलेंगे, तुम जाकर इसे सॉरी बोलो।
Okay.
I am sorry.
I am Rajesh, आपसे मिलकर अच्छा लगा। मुझे नहीं पता था कि संयुक्ता तुमसे इतना प्यार करती है। अगर कुछ गलत लगा हो तो सॉरी।
Hey, one second. हाँ,
ओके.
चित्रा की कहानी कहां तक पहुंची?
टीवी सीरियल के परिवार की कहानी की तरह है सर।
Is it
A सुवर्णा,
India में तो हॉरर एंड सस्पेंस। हाँ हाँ आ रही हूँ।
कम।
और यहाँ तो मिस्ट्री एंड रोमांस। और अरे मैं सहन नहीं कर पा रही हूँ।
Oh thank you so much.
romance?
हाँ सर, यहाँ आने के बाद एक नई कहानी स्टार्ट हो गई है। यहाँ संयुक्ता नाम की लड़की से प्यार कर रही है सर।
क्या कहा, लड़की से प्यार?
हम्म,
तुम प्यार करती हो?
ऐसी कोई बात नहीं है।
कोई तुम्हें इंतजार करवाए इसका मतलब वो तुम्हारे मन में रहता है।
हे चित्रा, माँ बाप भी तो अपने बच्चे के लिए इंतजार करते हैं, आप बोलो।
हाँ, उनके मन में बच्चे रहते हैं।
हाँ, तो मैं भी तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ, तो इसका मतलब?
ऐसा तो मैं भी तुम्हारे मन में रहती हूँ।
हाँ हाँ,
ए, मैंने प्यार कहा, तुम्हें चाहती हूँ नहीं कहा।
तो
प्यार का फॉर्मेट एक है लेकिन एंगल डिफरेंट है। भूख लगे तो खा लो, दुख हो तो रो लो, और खुशी हो तो जाहिर करो, अंदर मत रखो। जाओ जाके फोन करो, जा।
Thank you. Hello Rajesh,
क्यों संयुक्ता, कितना बिजी हो? मेरे लिए टाइम ही नहीं है।
चित्रा के साथ थी।
एंजल कौन है?
Angel?
Rajesh
Oh okay okay, continue.
अच्छा, वो परमिशन देगी तो ही बात करोगी क्या?
प्लीज इसका गलत मतलब मत निकालो।
मैं कहाँ गलत बात कर रहा हूँ यार? हमें मिले हुए एक हफ्ता हो गया, कॉल करता हूँ तो कट कर देती हो, घर में आने से भी मना करती हो। मुझसे ज्यादा वो क्लोज हो गई है क्या? अच्छा ये बताओ कि वो तुम्हें एंजल क्यों कहती है? हाँ? क्या लगती है तुम्हारी? फ्रेंड, कजन, सिस्टर,
कुछ लोगों को देखकर कभी कभी कुछ अजीब सा फील होता है। उसके बारे में अच्छी तरह से ना जाने तो भी उसके साथ जिंदगी भर रहने का मन करता है। अगर इसे प्यार कहें तो मैं उसे लवर कह सकती हूँ।
लवर है?
ओके ना, या और कोई डाउट भी है?
एंजल, hey, any problem?
हाँ, Nothing. Okay, let's go home, come.
आ? मेरे मन में है तू अति सुंदर तू, मेरे दिल में बस जा तू, मेरे दिल में, मेरे दिल में बस जा तू, बस जाना दिल में। आ, ये क्या, जब मैं गाना गाता हूँ तो तुम थप्पड़ मारती हो। जानती हो मेरे टीचर लोग, वो लोग मेरा गाना सुन के घबरा जाते थे।
कहाँ, सपने में?
आ? आ?
ए, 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 रुको रुको, ए, क्या कर रहे हो?
अरे बाप रे, अरे रुक जा, अरे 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 अरे
अरे अरे रुको। आ, ये है, ये है, ये है, यही है, यही वो लेक है संयुक्ता, यही वो लेक है, वही यही वो लेक है जो मुझे सपने में आती है। छोड़ो, छोड़ो मुझे।
वाह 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 वाह, यस यस बेबी, जब कोलंबस को अमेरिका मिला होगा ना तब भी वो इतना खुश नहीं हुआ होगा जितने खुश तुम आज हो रही हो, है कि नहीं?
क्या कर रहे हो?
बेबी नहीं बेबी, मेरी एक अकेली गर्दन है, छोड़ दो।
अरे चित्रा, पागल हो गई हो क्या तुम?
पागल हो गई कह रहे हो मुझे? इतने दिन से मैं पागलों की तरह इस लेक को ढूंढ रही हूँ। आज आज इन आंखों से मैंने इस लेक को ढूंढा है, आज इन आंखों से मैंने इस लेक को देखा है। यही वो लेक है, यही वो लेक है जो मुझे सपने में आती थी। यही वो लेक है, यही वो लेक है। छोड़ दो, छोड़ दो मुझे, मुझे छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ो मुझे, मुझे
क्या हो गया?
यहाँ पर, यहाँ पर उसने मारा था, यहाँ पर उसने मारा था उसे।
ये हम दोनों के प्यार की गवाही होगी।
यहाँ, यहाँ मैंने उसे देखा था,
हम दोनों को कोई अलग नहीं कर सकता। I love you.
यहीं पर मैंने देखा, मैंने देखा, यहीं पर मारा था। हाँ, फोन कर उसे।
हाँ चित्रा,
ए नीलकंठ, ढूंढ ली मैंने वो जगह, वो लेक ढूंढ ली मैंने।
तुम एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो चित्रा।
लेक ही नहीं, जिसने मर्डर किया उसको जानने तक मैं वापस नहीं आऊंगी। हाँ, नहीं मानूंगी मैं। समझा दे उसे।
ये लड़की एकदम पागल हो गई है, इसे खुद नहीं पता क्या कह रही है।
चित्रा, क्या कर रहे हो वहां?
यहाँ पर सर्च एंड होता है और गेम शुरू होता है। गेम शुरू होगा, गेम शुरू होगा अब।
तुम क्या सोच रही हो चित्रा?
मैं केस रीओपन करना चाहती हूँ।
चित्रा, वो लेक तुम्हारी कहानी में एक सपोर्टिंग कैरेक्टर है।
तो
कभी कभी छोटी छोटी खुशियां जो हमें मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती हैं। यहाँ सौ लेक्स में से तुम्हें लग रहा है कि ये वही लेक है जो तुम ढूंढ रही थी। इस लेक में सौ लोगों की ही जान गई होगी। ये क्या लॉजिक हुआ चित्रा? ये भी नहीं समझ पा रही हो तुम। ये अमेरिका है, यहाँ अटैचमेंट से ज्यादा एग्रीमेंट को वैल्यू दी जाती है। वो सिर्फ एक सपना है।
मेरा सपना झूठ नहीं है।
हम कहाँ कह रहे हैं कि तुम झूठ बोल रही हो, लेकिन तुम उस सपने को सच करना चाहती हो चित्रा।
हाँ चित्रा।
मैं दिन भर खाना बना के थक के सोने जाता हूँ तो ये लड़कियां ऊंची आवाज में टीवी चला के मेरा दिमाग खराब कर देती है।
मैं तुझे तेरा अंत दिखाती हूँ।
अरे मैं क्या कर सकता हूँ जब मेरा नसीब ही खराब है तो।
ए, हम पहले से डरे हुए हैं, क्यों डरा रहे हो हमें?
चित्रा, वहाँ क्या कर रही हो?
हाँ?
movie देखते आ जाओ।
अरे सोए हुए शेर को क्यों जगाती हो तुम?
क्या?
हाँ, एक भूत कम है क्या?
अरे बब्बन, ये दुपट्टा तो उतारो यार।
अरे यार, इतनी रात को मैं बाहर कैसे जा सकता हूँ? इस बेबी से मेरा पिछले जन्म का लेना देना है।
क्या बक रहे हो?
देखो ना, लगता है मुझे ही डराने आई है।
हाँ?
आ?
तुमने तो कहा था कि तुम्हें डर नहीं लगता।
हाँ ठीक है, लेकिन इससे थोड़ा सा डर लगता है। वैसे मैं डरपोक नहीं हूँ, तुम बोलो ना तो मैं नायग्रा फॉल में कूद के वहां से मच्छी पकड़ के लाने के लिए तैयार हूँ, पर इसकी बात अलग है, इससे बहुत डर लगता है मुझे।
मार डालूंगी। तो तुम इससे इतना क्यों डरते हो?
आ, बताना पड़ेगा मुझे, बताना पड़ेगा। आओ आप लोगों को बताता हूँ। बात दरअसल ये हुई कि एक दिन रात में बहुत तेज बारिश हो रही। रात गुजारने के लिए मैंने एक घर की बेल बजाई।
हम्म।
सर वो, वो कांदा भजिया खाने के लिए बाहर निकला था। आ, आप लोग इंडियन हो ना?
ओ, हाँ,
आप आप नेल्लूर वाले हो? वो क्या है ना कि बाहर बहुत तेज बारिश हो रही है, आप लोग अगर परमिशन दे तो मैं एक रात यहाँ रह सकता हूँ।
यहाँ कोई जगह नहीं है।
कोई बात नहीं सर, पचास डॉलर दूं तो। अगर इंडियन के दिल में जगह ना हो तो भी जेब में जगह जरूर होती है डॉलर के लिए।
मेहमान तो भगवान होते हैं ना।
बाप रे।
देखो भाई, इस घर में हम तीन लोग हैं और दो कमरे हैं। एक कमरे में हम दोनों रहते हैं और दूसरे कमरे में हमारी नौकरानी रहती है। अब तुम कहाँ रहोगे? अब नौकरानी के साथ तो रह नहीं सकते ना।
सर मैं थोड़ा सोच सकता हूँ। अब एक मिनट। बब्बन रहने के लिए जगह मांगा तो मना कर दिया, पैसा दूंगा कहा तो अंदर आजा बोल रहा है, सोने के लिए बोल रहे हैं पर पीने के लिए मना कर रहे हैं। ये ना कह के भी कुछ कहना चाहते हैं।
देखो मेरी बात।
मुझे आप कुछ ठीक नहीं लग रहे हो। इनडायरेक्टली क्यों, डायरेक्टली बताना चाहिए ना कि बाहर बारिश है, अंदर गर्मी, कुछ कमाल चाहिए तुम्हें। आ जाओ कंचक को कुछ चुम्मा चुम्मा दे दो।
अरे रुको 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 रुको,
अरे क्या आप पीछे पीछे क्यों आ रहे हो?
अंदर दरवाजे में कुंडी नहीं है, बाहर से लॉक करना पड़ेगा।
हाँ?
अब अंदर तुम चिल्लाओगे तो दरवाजा तो हम में से ही किसी को खोलना
हाँ, हाँ?
अब वो बात नहीं है जी, सच बात बताइए।
पड़ेगा।
आप समझा मैं। देखिए हो सकता है कि थोड़ी बहुत चिल्लाने की आवाज आ भी जाए, लेकिन अगर चिल्लाने की आवाज आती है तो आप मेरे लिए दरवाजा नहीं खोलोगे, पक्का? ओ। ए क्या यार, ये कस्टमर समझ के कनेक्ट तो नहीं कर रही है। बाहर तो बहुत ही है, यहाँ एटीट्यूड दिखा रही है। एनकरेज मी। मैं इतनी बातें कर रहा हूँ, तुम चुपचाप लेटी हो। आखिर जानती हो कि मैं कौन हूँ? रोज बब्बन, लोटस बब्बन, कजरा बब्बन, लिली बब्बन, ग्रीन बब्बन, इतने सारे बब्बन पैदा हुए। उसके बाद जब मेरा जन्म हुआ तो मेरे पिताजी ने मुझे रोमांटिक सा नाम दिया, कुंजको बब्बन। ए बात करो मुझसे यार। हेलो, ये इतनी ठंडी क्यों लग रही है? ओहो, तो इसको गर्म करने वाला बॉलर मैं हूँ।
मुन्नी बदनाम हुई डार्लिंग तेरे लिए, ग्यारह महीने में ग्यारह तरीके से तुझसे प्यार जताऊंगा। अरे ये क्या, इनका पैर बंधा हुआ है? ओहो, रोमांस करने का नया तरीका इजाद किया है। मुझे भी नए तरीके पसंद है, ऐसा रहे तो मैं बहुत एंजॉय करता हूँ, एकदम मजा आ जाता है मुझे। आज ना छोड़ूंगा तुझे दम दम दम। अरे, अरे ये क्या? अरे नहीं, ये तो मेरा रेप कर रही है, बचाओ बचाओ, मेरा रेप हो रहा है।
हैं? अरे ऐसा नहीं हो सकता, हमारी नौकरानी को मरे तो चार घंटे हो गए हैं।
अरे कोई दरवाजा खोलो, अरे मेरी आवाज नहीं सुनाई दे रही है क्या? आ? इसको मरे चार घंटे हो गए। अरे मुझे कुछ मत करना, मुझे कुछ मत करना। अरे दरवाजा खोलो, मैं इतनी देर से एक मुर्दे के साथ हूँ, मैं रोमांटिक सॉन्ग गा रहा था यार। ए दरवाजा खोलो, मुझे कुछ मत करना तुम, दरवाजा खोलो, दरवाजा खोलो। देखो देखो देखो, मैं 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 डर वर नहीं रहा हूँ, देखो देखो। तब से ही ना मुझे इन सब चीजों से बहुत डर लगता है। वैसे मैं बहादुर हूँ, लेकिन अब डैब हो गया हूँ।
डैड मतलब?
हाँ, डेविल्स अट्रैक्शन बॉडी। लड़कियां मेरी बॉडी देखकर पागल हो जाती हैं, कब आएगा कब आएगा ऐसे तड़पते रहती हैं।
ठीक है माँ, लव you. और एक खास बात बताती हूँ माँ, आप जब यहाँ आएंगी तो एक स्पेशल सरप्राइज इंतजार कर रहा है।
हाँ?
वो सरप्राइज देखते ही आप एकदम चौंक जाएंगी। Bye mom. मैं अपनी मम्मी से बहुत प्यार करती हूँ।
और अपने पिताजी से?
मैं मेरे पिताजी के बारे में ज़्यादा नहीं जानती, वो एक्सीडेंट में चले गए, लेकिन माँ ने कभी महसूस ही नहीं होने दिया कि पिताजी नहीं हैं।
अपनी मम्मी से बहुत प्यार करती हूँ।
मैंने पिताजी को तो कभी नहीं देखा, बस हमेशा मम्मी के साथ रही हूँ। मम्मी को छोड़कर इतने दिन कभी नहीं रही मैं, अकेली रह पाई सिर्फ तुम्हारी वजह से चित्रा। मैं तुम में इंटरेस्ट ले रही थी, इसकी वजह भी मेरे पिताजी ही हैं चित्रा। हाँ Chitra, we are under the same tree. पिताजी नहीं रहे, जब से मैंने ये बात सुनी है तब से मैं तुम्हारे नज़दीक आती चली गई चित्रा। अच्छा सुनो चित्रा, तुमने अभी तक मुझे अपने माँ बाप के बारे में कुछ भी नहीं बताया, कुछ तो बताओ।
हॉस्टल में पली बड़ी हूँ। ज़रूरत पड़ने पर फ्रेंड्स के अलावा अपना कहने को कोई कभी रहा ही नहीं।
चित्रा, चित्रा देखो फोन आ रहा है।
हम्म कोई कस्टमर केयर वाला होगा।
अरे बात तो करके देखो चित्रा।
हेलो।
बेटी चित्रा, मैं हूं तुम्हारी माँ।
हम्म हम्म
चित्रा, माँ बोल रही है बेटा। कैसी हो बेटी?
मैं बहुत खुश हूँ माँ।
खाना खाया बेटा?
हाँ, खाना खा लिया।
वो संयुक्ता तुम्हारा अच्छे से ख्याल रख रही है ना?
बहुत अच्छी तरह से ख्याल रखती है माँ, बिल्कुल तुम्हारी तरह।
तुम जो हासिल करना चाहती थी इस देश में आकर तुम्हें वो मिला क्या बेटा?
संयुक्ता मेरे साथ रहेगी तो मैं कुछ भी हासिल कर सकती हूँ माँ।
Be happy Chitra, I am with you. बोलो राजेश, मिलने के लिए बुलाया था?
हाँ, मिले हुए बहुत दिन हो गए थे यार।
हाँ राजेश, चित्रा के आने के बाद सारा वक्त बस उसी के साथ निकल जाता है। वैसे तुम क्या बताना चाहते थे?
आ, मैं बिजनेस ट्रिप में दो सालों के लिए ऑस्ट्रेलिया जा रहा हूँ।
अच्छा।
हाँ संयुक्ता, तो तुम आ, शादी करके मेरे साथ चलोगी ना? तुम मुझसे शादी करोगी ना?
राजेश, मैं तुमसे प्यार करती हूँ, मैं तुम्हारे साथ जिंदगी बिताना चाहती हूँ, लेकिन मेरी एक जिम्मेदारी है चित्रा। जब तक उसकी मंजिल नहीं मिल जाती मुझे उसके साथ रहना पड़ेगा।
चित्रा चित्रा क्या है संयुक्ता, हर बात में चित्रा जरूरी है क्या? छे, तुम उसे अपने से दूर क्यों नहीं कर देती?
मेरी जिंदगी में राजेश नहीं तो चलेगा, लेकिन चित्रा के बगैर कुछ भी नहीं हो सकता। मैं तुम्हें कितनी बार ये बताना चाहती थी पर तुम सुनने को तैयार ही नहीं थे। अब बस बहुत हो गया Rajesh. Bye Rajesh.
Hey Sanyukta, I am sorry Sanyukta. Sanyukta, hey Sanyukta, Sanyukta मुझे माफ कर दो यार। संयुक्ता, संयुक्ता सुनो तो, संयुक्ता सुनो प्लीज, संयुक्ता।
ए, ए, नो, उसे मत मारो, उसे मत मारो। Arabian restaurant, हाँ उसे वहां होना चाहिए जहां मर्डर हुआ।
Arabian restaurant,
मैंने उसे देखा था।
सच में?
वो देखो।
हाँ।
हाँ चलो चलो, हाँ
ए चित्रा, यहाँ से चलते हैं।
let's go there.
Excuse me, आप कौन हैं? I am manager of this restaurant.
Oh okay okay, इस प्लेस में अरेबियन रेस्टोरेंट होना चाहिए। मैंने उसके सामने खड़े होकर एक मर्डर होते हुए देखा था, लेकिन फिर वो दिखाई नहीं दिया।
अरेबियन रेस्टोरेंट?
हाँ,
मैं यहाँ बीस सालों से बिजनेस कर रहा हूँ, पर ऐसा नाम कभी नहीं सुना। मुझे लगता है कि आपको कोई कंफ्यूजन हुई है। Please you can leave. Hi bro, कोई लड़की अरेबियन रेस्टोरेंट बोल के हमारे पास आई थी। उसके बारे में कम लोग ही जानते हैं, लेकिन वो बात इस लड़की को कैसे मालूम, मुझे समझ में नहीं आया। Okay bro, I will manage. Please madam, आप कुछ मर्डर की बात कर रही थी, मैंने सुन लिया था। इसके लिए फालतू में पुलिस प्रॉब्लम हो सकती है। We can't face it.
तुम्हारे ब्रदर कहाँ है?
किस लिए?
जो हेल्प तुम नहीं कर पाए शायद वो कर दे। चलो।
बेबी ये सब क्या है? ऐसी सजा मुझे क्यों दे रही हो? मैं जानती हूँ स्कूल के जमाने में भी इतने सुबह नहीं उठता था। रात में मैंने जो शराब पी है वो मेरे पेट में जम के पत्थर बन गई है। तुम क्यों अपनी मनमानी करती जा रही हो? ये तो बताओ कि कहाँ जाना है। अरे ये क्या है भाई, माहौल एकदम गर्म हो गया है। तुम्हारी नजर की वजह से पेट में जमा बर्फ भी पिघल गया है। बेबी अगर तुम्हारी परमिशन हो तो जाके आऊं।
जा।
Okay bye baby bye.
Excuse me madam, आपको अंदर बुलाया है।
सॉरी फॉर यस्टरडे, इस बिजनेस में काफ़ी राइवल्स होते हैं, इसलिए कल आपसे मेरा आ, आ, कल आपने क्या पूछा था आ, कि इस लेक के पास एक रेस्टोरेंट था जिसका नाम कभी अरेबियन रेस्टोरेंट था। पुराने ओनर से हमने ये रेस्टोरेंट खरीद लिया और अपने हिसाब से इसका नाम लव व्यू रख दिया। हमारे टेक ओवर के बाद इस लेक के पास कोई मर्डर नहीं हुआ है, लेकिन जैसा कि आप बताती हैं कि इसी लेक के पास आपने मर्डर देखा है, वो भी इसी रेस्टोरेंट में खड़े होकर के। अगर आपको और जानकारी चाहिए तो आप पुराने ओनर के पास जा सकती हैं।
Thank you so much sir.
Super collection था ना?
हाँ यार।
I never expected such deal. You know one thing, I was watching the collection and it was.
तेरी तो हंस रहा है ऊपर से, बाहर निकल।
Chitra, Chitra रुक जा, चित्रा रुक जा, चित्रा छोड़ो उसे, चित्रा जाने दो,
एक तो गलत गाड़ी चलाता है और ऊपर से एक्सीडेंट करके हंस रहा है। छोड़ मुझे, ये ले, ये ले,
अरे अरे सुनिए तो,
छोड़ो छोड़ो इसे। चित्रा, चित्रा चलो यहाँ से, वो हमें कुछ नहीं करेगा।
छोड़ो मेरे तुझे। कौन है वो? हमें कुछ नहीं करेगा, तुम कैसे जानती हो?
वो मेरा एक्स लवर है। कुछ महीने पहले ही हमारा ब्रेकअप हुआ था।
क्यों?
शुरू शुरू में हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे, लेकिन बाद में उसने कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगानी शुरू कर दी, इसलिए मेरा उससे ब्रेकअप हो गया। अब वो मेरे पीछे पड़ा रहता है और तंग करता रहता है,
वो जब तुम्हें टॉर्चर करता है तुम शांत रहती हो?
तो क्या करूं?
वो टॉर्चर करता था ना? Let's take revenge.
<laughs> जिंदगी हमें हमेशा दूसरा मौका देगी चित्रा, इसका तो नहीं पता। मैं अपने दुखों के बारे में सोचकर और उसमें डूबी रहूं तो इससे ना तो मेरी डेवलपमेंट हो पाएगी और ना ही मुझे जो थोड़ी बहुत खुशी मिलनी है उसे एंजॉय कर पाऊंगी। चित्रा, दुनिया में सबसे बड़ा क्या है जानती हो? धोखा देने वाले लोगों को माफ़ करना। माफ़ी का मतलब है हमें सबकी गलतियों को भूल जाना चाहिए, वरना हम इसी में फंसकर रह जाते हैं। इसलिए ज़िंदगी में दुश्मनी, गुस्सा, रिवेंज, इन सब को ख़त्म करने वाली एक ही चीज़ है चित्रा, वो है प्यार। जो पहले हो चुका है उसे याद करके हम हर किसी से दुश्मनी बढ़ाते रहें, इसमें भी कोई फ़ायदा नहीं चित्रा।
Ahura Mazda.
मैं हूँ औरा मज़दा। एक समय अरेबियन रेस्टोरेंट मेरा था। लेक व्यू रेस्टोरेंट के ऑनर ने फोन करके आपके बारे में बताया। ये लीजिए।
No thanks sir.
No thanks sir.
उस वक्त अरेबियन रेस्टोरेंट बहुत अच्छा चल रहा था। उसके बाद मैंने उसे बेच दिया और अब रिटायर हो चुका हूँ। सच कहूँ तो तुम्हारी बातें मुझे फेरी टेल स्टोरीज की तरह लग रही हैं, बस कोरी कल्पना। इसीलिए तुम कह रही हो कि तुमने वहां मर्डर होते हुए देखा।
हाँ, मेरी बात छोड़ दीजिए। जब आप वो रेस्टोरेंट चला रहे थे उस वक्त लेक साइड में हुए किसी मर्डर के बारे में बता सकते हैं?
वैसे तो मैंने देखा था और कई लोगों से सुना भी था। उस लेक के पास एक जंगल था। उस जंगल में छोटी छोटी स्मगलिंग और मर्डर भी होते थे। उन दिनों लोगों को मार के जंगल में फेंक देना कॉमन बात थी।
हाँ हाँ, no no no, I am talking about कि ऐसा कोई मर्डर जो जिसने सेंसेशन क्रिएट किया हो, वो पर्टिकुलर लेक के पास, रैंप के पास हुआ था।
रैम साइड मुझे तो कुछ याद नहीं आ रहा। सच बताऊं तो याद करने के लिए मुझे कुछ वक्त चाहिए। मुझे कुछ डाउट है। अरेबियन रेस्टोरेंट के बारे में तो बहुत लोग जानते ही नहीं है, और तुम कह रही हो कि तुमने वहां मर्डर देखा है, जबकि उसे बेचे मुझे चालीस साल हो गए। उस वक्त तो तुम पैदा भी नहीं हुई होगी। अभी तुम्हारी उम्र ही क्या है, इसलिए तुम्हारी बातों पर यकीन करना मुश्किल है।
अरे सुन, कहाँ गया था पागल?
आ? वो छोटी बेबी को सूखी मच्छी पसंद है ना, उसी को लेने के लिए मार्केट गया था।
तुम सूखी मच्छी बनाओ या सूखा केकड़ा, ये जरूरी नहीं है।
आ, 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 क्यों, ये एक टाइम का खाना तुम बना सकती हो क्या?
टाइम पर खाना बनाओ ये जरूरी है। आ?
अब तू जवाब भी देने लग गया, बकवास करेगा?
आ, अब कैसी लड़कियां हैं ये
फालतू बातें बंद करो, जाओ।
चल भाग,
ये लड़कियां तो मुझे परेशान करके रख दी हैं। कहाँ फंस गया मैं? हाँ।
ए, इमेजिन कर रहे हो क्या?
क्यों, हम इमेजिनेशन नहीं कर सकते क्या? मान नहीं सकते किसी को?
जा रे खाना पका।
हाँ पकाता हूँ ना, क्या करूंगा, पकाना तो पड़ेगा ही। एक समय था लड़कियां खाना पकाना सीखती थी, लेकिन मैं यहाँ तीन तीन लोगों का खाना पका रहा हूँ। एक बात सुन लो, आज के बाद मैं खाना नहीं पकाऊंगा। मैं खाना भी पका रहा हूँ और बर्तन मैं मांज रहा हूँ, कपड़े मैं धो रहा हूँ, घर के सारे काम मैं कर रहा हूँ। मैं यहाँ एक बड़े होने के नाते यहाँ आया था और तुम लोग मुझे नौकर बना के रख दियो।
बकबक बंद कर।
अरे बकबक नहीं कर रहा हूँ, वो तो चने की दाल कैसी बनाऊँ ये पूछ रहा था।
आज का मेन्यू क्या है?
<laughs> हाँ है ना, तुम मुझे खा जाओ, मेरे ब्रेन का ना कोरमा बना के खा जाओ।
चित्रा, संयुक्ता, चित्रा, Oh God.
क्यों चित्रा बेबी आज इतनी शांत क्यों हो? खाना तैयार है, आओ खाना खाओ, उसकी थोड़ी बुराई कर लो। आ, आ कपड़े दे रही हो, कोई बात नहीं, मैं धो दूंगा, ये भी धो दूंगा। अ, आ, अरे वाह, बिन मांगे ये भी दे दिया, अरे एकदम साफ कर दूंगा।
अरे अरे इधर आओ।
अरे भाई तुझे मालूम है थर्ड वर्ल्ड वार जब होने वाला था, पता था कितना नुकसान होगा?
अरे मेरी बात सुनो, वहां देखो, इधर आओ।
मेरा कितना नुकसान हो रहा है तुझे पता नहीं है। एक अरे बाप रे, खाना बनाता हूँ, कपड़े धोता हूँ, उसके बाद भी मेरी जान लोगी क्या?
अरे ओ, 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 अरे मेरी बात तो सुनो, सुनो तो। अरे क्या क्या कर रहे हो तुम?
मैं चाकू लेके आता हूँ, रुको। क्या बेबी, तुम जो काम बोलती हो वो मैं करता हूँ ना अपने आप, उसके बाद भी तुम मुझे चाकू मारोगी? तुम जानती हो अभी तक मैं कुंवारा हूँ, मेरी शादी भी नहीं हुई, मेरे बच्चे भी नहीं हुए।
पागल हो गया ये, इसे माफ कर दे दीदी।
तुम मेरे साथ ऐसा अन्याय नहीं कर सकती, मैं भी इंसान हूँ, कितना काम करता हूँ। अरे मेरी बात सुन रही हो कि नहीं? मैं पूरे घर का काम कर रहा हूँ और तुम हो कि चुपचाप बैठी हो। बाल बाल ऊपर करो, मुझसे बात करो। ये चाकू बेबी, अरे बाप रे, नहीं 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 बेबी बेबी बेबी, मैं, मैं, आ, मैं तो मजाक कर रहा था। अरे बाप रे, अरे बेबी नहीं, छोड़ दो मुझे। अरे अरे तुम जो कहोगे वो मैं करूंगा। अरे बाप रे, अरे बाप, अरे अरे बाप रे, आ, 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 बेबी बेबी आओ आओ, आ, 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 अरे बाप रे, अरे बाप रे, अरे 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 कपड़े की तरह क्यों कूट रही हो मुझे? आ, ऐसा लग रहा है किसी ने वॉशिंग मशीन में डाल के मुझे धो दिया है। क्यों बेबी, तुम भी फॉर्म में आ गई हो? मैं रिटायर हो जाऊंगा।
अरे क्या हुआ, तुम इस तरह क्यों लेटे हुए हो? सुनो, चित्रा को देखा क्या?
हाँ देखा ना उसका विकराल रूप देखा।
क्या हुआ लैब?
अभी क्या लैब लैब सब कूल हो गया, केमिकल इवेपोरेट हो गया। आ, आ, मैं यहाँ पड़ा रो रहा हूँ और तुम लोग खाना खा रहे हो।
ठीक है, तुम बकते रहो, मैं खाना खाने जा रही हूँ।
हे भगवान बचा।
तुम उस लेक के पास हुए मर्डर के बारे में जानना चाहती थी ना?
हाँ सर।
देखो, जहां तक मुझे याद आ रहा है अब तक चार मर्डर हुए हैं। एक फैमिली ने दूसरी फैमिली को प्रॉपर्टी के लिए मार डाला था। दूसरा, एक लड़की को रेप करके बेरहमी से मार डाला गया था। बाद में उसे वहां पानी में फेंक दिया गया था। उसके बाद दो बच्चे पानी में डूब के मर गए। चौथा केस खास तौर पे बताना पड़ेगा क्योंकि यह मर्डर नहीं एक्सीडेंट का केस था। सुना ना, मर्डर नहीं एक्सीडेंट। एक्चुअली वो बहुत पैसे वाला था, इसलिए ये केस उन दिनों बहुत हाईलाइट हुआ। और खास बात यह है कि वो इंडियन ब्रीड था।
हाँ?
कौन है वो? कहाँ रहता था वो? कब कब मरा वो? कहाँ रहता था? कुछ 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 तो बताइए उसके बारे में।
देखो, तुम्हारी परेशानी मैं समझ सकता हूँ। वो कौन था, उसका नाम क्या था, ये सब तो मुझे मालूम नहीं, लेकिन वो एक हीरे का व्यापारी था। शराब के नशे में होने के कारण उसका सर पत्थर से टकरा गया और उसकी मौत हो गई थी।
उसके बारे में हमें इन्फॉर्मेशन कैसे मिलेगी, आप कुछ बताएंगे?
उस समय उसकी तस्वीर हर न्यूज़पेपर में छपी थी। अगर तुम्हें जानकारी चाहिए तो उस वक्त के न्यूज़पेपर को ढूंढो, शायद वो न्यूज़पेपर तुम्हारी कुछ मदद कर पाए। May God bless you.
Thank you. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Hmm? Ravi Verma, Ravi Verma, Ravi Verma,
हाँ हाँ,
Ravi Verma, yes! Ravi Verma, Ravi Verma, I found you. तुमने मुझे जिता दिया। नहीं नहीं, मैंने तुम्हें ढूंढा है तो मैंने जिताया है। सर समझो समझो, ये देखो, यही है मेरा हीरो, यही मेरे सपने में आता था, यही है।
ये तुम्हारे सपने में आता था?
हाँ, ये है मेरा गवाह, मेरा सबूत। ये मेरे सपने में आता था, ये मेरे सपने में आता है। लेकिन तुम्हारी मौत कैसे हुई ये राज मैं ढूंढ के रहूंगी। मैं ये खेल खत्म करके रहूंगी, खत्म करके रहूंगी खेल।
Ravi Verma, Padmanabh lake view palace का लास्ट लीगल हेड।
ये तो बहुत साल पहले पानी में डूब के मर गया था, आपने पढ़ा नहीं क्या?
मैं यकीन नहीं करती, वो एक्सीडेंट नहीं था, उसे मारा गया था। मैं उसका केस रीओपन करने आई हूं। रवि वर्मा की मौत एक एक्सीडेंट नहीं थी, वो प्री प्लान्ड मर्डर था। मैं उसकी गवाह हूं।
हाँ
तुम बिजी हो तो बगल के ऑफिसर से बात करूं?
<laughs> ग्रेट, आपने तो साबित कर दिया। पहले तो मुझे यकीन ही नहीं था। I am sorry for that.
अब यकीन कर लो, यही ठीक है।
या मैं पूरी तरह से बिलीव करता हूं। ये केस किस तरह से और स्ट्रांग होगी इस बारे में हम प्लान करेंगे। क्या हम शाम को मिल सकते हैं, if you don't mind?
No problem, see you there.
कोई चित्रा आई है, इंडिया से आई है। रवि वर्मा मरा नहीं है बल्कि उसका मर्डर हुआ है, यह कह के केस रीओपन करना चाहती है। पर मैंने केस ओपन नहीं किया है। मैं शाम को उससे मिल रहा हूं। हाँ ओके। Welcome Chitra. Climate देखो कितना कूल है। क्या हम कॉफी पीकर बात कर सकते हैं? यहाँ की कॉफी बहुत बढ़िया है। यहाँ की कॉफी पीने के बाद लड़की से रिलेशन बेड कॉफी तक रहता है। पियोगी क्या?
मुझे कॉफ़ी पीने की आदत नहीं है। केस के बारे में डिस्कस करें तो अच्छा है।
क्यों, नाइट में किसी को अपॉइंटमेंट दी हो क्या? ओके ओके कूल। तुम क्या बताओगी? रवि वर्मा नदी में डूबकर नहीं मरा, किसी ने मारा है, ये बताओगी क्या?
हाँ।
रवि वर्मा, रवि वर्मा, रवि वर्मा, वो रवि वर्मा तेरा क्या लगता है? बाप, फ्रेंड, या तुम्हारी मां को रखेल बनाकर उसके पेट में बच्चा देकर भागा है क्या? उस आदमी के बारे में क्या सोच रही हो जो मर गया है? अरे सोचना है तो मेरे बारे में सोचो। ए, तुमने मुझे थप्पड़ मारा, क्या समझती हो?
ओह, तो तुम जानते हो। मुझे लगा था मैं अंधेरे में पत्थर मार रही हूँ, बराबर टारगेट पे लगा है। हाँ?
ए, तुम मुझे कुछ नहीं कर सकती हो।
ओह, कौन लोग हैं उसकी मौत के पीछे?
हाँ जानता हूं मैं, लेकिन कुछ नहीं बताऊंगा। मैं चाहूं तो कुछ भी कर सकता हूं, लेकिन तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। पागलों को कैसे काबू किया जाता है ये मुझे अच्छे से मालूम है। अरे रेप करते समय तो लड़कियां चिल्लाती हैं, लेकिन तू तो हंस रही है। अब क्या करेगी तू?
हे, मैंने कितने लोगों को पानी पिलाया पता है? तू मुझे पानी पिलाएगा? रियल शो क्या है मैं दिखाती हूँ तुझे, आ जा। हैं? हम्म
चित्रा छोड़ दो मुझे। नहीं चित्रा।
चित्रा चित्रा नहीं, बता बता कौन है तेरे पीछे और कौन है उस मौत के पीछे। जब तक मैं उनको बाहर नहीं लाऊंगी ये चित्रा चैन से नहीं सोएगी। किचाक।
ये है, यही है वो बल्ब। ये ये देखो वो आर्च। सौम्या, मैंने सपना में रवि वर्मा को देखा था, वो यहाँ, वो यही रहता था। लेकिन तुम यहाँ के बारे में कैसे जानती हो? मतलब तुमको पहले से पता था और तुम लोग मुझे धोखा दे रही थी।
हमने तो सिर्फ ये जगह छुपाई, तुमने तो पूरा रिलेशनशिप छुपाया है। रवि वर्मा तुम्हारे पिताजी हैं, झूठ है ना?
रवि वर्मा मेरे पिता नहीं है, ये तुम कैसे जानती हो?
क्योंकि वो मेरे पिताजी हैं।
संयुक्ता, तुम मुझसे प्यार क्यों करती हो?
क्योंकि तुम एक बहुत अच्छी दोस्त हो। मैं तुम्हारे साथ सब कुछ शेयर करना चाहती हूँ, एक बच्चे की तरह तुम्हारे साथ खेलना चाहती हूँ। तुमने मेरी बहुत केयर की है और कितनी बार तुमने मुझे सपोर्ट भी किया, इसलिए तुम मेरी जान हो। I love you.
समयू, किसी ने कहा था माफ कर देना, गलतियों को भूल जाना, लेकिन तुमने मुझे अभी तक माफ नहीं किया। समयू, हर आदमी मुझसे यही पूछता है कि मरे हुए आदमी से तुम्हारा क्या रिश्ता है। उस सवाल का जवाब मेरे पास नहीं है। सुनो, एक मुसीबत से बचने के लिए अगर मैंने किसी वर्ड का इस्तेमाल किया तो उसे स्वार्थी नहीं कह सकते। मेरी जान चली जाती तो। अब प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है। तुमने मेरी इतनी मदद की है, मैं तुम्हें कभी धोखा नहीं दे सकती। जो मरा वो किसी का भी पिता हो सकता है, लेकिन जो हुआ वो मर्डर था। फिर भी तुम्हें लगता है कि मैंने गलती की तो I am sorry.
हम दोनों के बीच कभी भी सॉरी बोलने जैसा दिन नहीं आना चाहिए चित्रा। <laughs>
Hello sir.
हाँ बोलिए।
चित्रा केस में हमें बहुत इंपॉर्टेंट बात मालूम पड़ी है।
कैसी बात?
चित्रा की कुंडली का तामपत्र वैदेश्वर मंदिर में महाशिवनाड़ी में मिलेगी, यह बात स्वामी जी ने बताई।
हाँ तो?
आप भी हमारे साथ आए तो अच्छा रहेगा।
व्हाट? आप जानते हैं मैं ऐसी बातों पर भरोसा नहीं करता।
अब तक चित्रा के केस में बहुत सारी बातें सामने आई हैं। आप चित्रा के लिए नहीं, कम से कम हमारे सपोर्ट के लिए तो आ ही सकते हैं।
गुरुजी, मैंने जिस लड़की के बारे में आपको बताया था उसी के बारे में जानने के लिए आए हैं।
उस लड़की की रेखा से जुड़े हुए तामपत्र भगवान की कृपा से महाशिवनाड़ी में मिला, इसलिए हमने आपको यहां पर बुलाया।
माँ के चले जाने के बाद मेरी पिताजी से ही अटैचमेंट थी। मेरी मौसी मालविका देवी जो मेरी माँ की बहन थी, मेरे पिताजी मेरी मौसी का भी बहुत अच्छे से ख्याल रखते थे। सुनो चित्रा, पिताजी की मौत के बाद मौसी दिल से कमजोर हो गई।
हाँ? हाँ?
She is mentally unconscious now. अक्सर वो मुझे भी नहीं पहचानती। अगर वो कुछ तुम्हें गलत कह दे तो प्लीज बुरा मत मानना, प्लीज।
ओम नमः शिवाय, पार्वती परमेश्वर पाद पद्मम। उसका जन्म महानक्षत्र में हुआ है।
नहीं स्वामी जी।
उसकी मां इस दुनिया में नहीं है।
नहीं है।
वो लोगों को शिक्षा देती है।
हाँ स्वामी।
वो इस समय विदेश में है।
हाँ स्वामी जी।
वो लड़की।
कोई बात नहीं, बताइए स्वामी जी।
वो लड़कियों से बहुत प्रेम करती है।
जी स्वामी जी।
इस लक्षण वाली लड़की का नाम आ...
मौसी, आपसे मिलने मेरे कुछ फ्रेंड्स आए हैं, उन्हें आपसे कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए, उन्हें बता दीजिए ना मौसी।
चित्रांगदा।
देखो ना, आपसे मिलने बहुत दूर से आए हैं।
बिल्कुल सही कहा स्वामी।
चित्रांगदा कुंभ लग्न है, हमेशा बेचैन रहती है, बहुत ही जिद्दी है, वो लड़कियों से बहुत प्रेम करती है। अब मैं आपको चित्रांगदा के बारे में कुछ और महत्वपूर्ण बातें बताना चाहता हूं।
बताइए स्वामी।
मौसी, आपसे मिलने ये लोग इंडिया से आए हैं, पिताजी के बारे में कुछ जानना चाहते हैं।
रवि वर्मा, रवि वर्मा, हाँ? रवि वर्मा, रवि वर्मा, रवि वर्मा,
चित्रा, मौसी छोड़ो, मौसी, मौसी छोड़ो, छोड़ो से। चित्रा, चित्रा, चित्रा,
रवि वर्मा, रवि वर्मा, रवि
पूर्व जन्म?
पूर्व जन्म? चित्रा का पूर्व जन्म क्या है?
पूर्व जन्म?
रवि वर्मा।
मतलब चित्रा पूर्व जन्म में आदमी थी?
हाँ, भारत देश से सात समंदर पार एक संपन्न वंश का वारिस था रवि वर्मा। चित्रा का यह जन्म उसी रवि वर्मा का मौत का बदला लेने के लिए हुआ है, इसलिए वो इस जन्म में अपने खूनी को ही ढूंढ रही है। उसका मरण नक्षत्र और उसका जन्म नक्षत्र एक होने की वजह से अपने पूर्व जन्म की सभी बातें अभी तक इसे याद हैं, और कब तक याद रहेंगी ये कहना।
<laughs> हे, किसी का भी फिंगरप्रिंट्स लेकर डेटाबेस चेक करके उसका नाम और गांव जाना जा सकता है, और तुम लोग वही करके लोगों को बेवकूफ बनाकर नाटक करते हो। तुम सबको चीटिंग केस में बुक करें तो तब पता चलेगा और तुम्हारी पूरी कुंडली निकल जाएगी।
पर ये तो गलत है।
क्या गलत है? कहां है तुम्हारा महागुरु?
चित्रा, सॉरी चित्रा, उन्हें किसी भी ट्रीटमेंट से कभी कोई फर्क नहीं पड़ा, लेकिन तुम्हें देखते इस तरह से बिहेव करने लगी, शॉकिंग था।
इस लड़की के बारे में जानना है, पूर्व जन्म के बारे में।
एक इंसान के जीवन में दो सच होते हैं, जिंदा या फिर मौत। अगर आत्मा शरीर से निकल जाती है तो फिर दूसरे के शरीर में कैसे आ सकती है?
किसी का जन्म लेना फिर मर जाना, जन्म लेना मर जाना, फिर से जन्म लेना, यही है सृष्टि चक्र। मौत शरीर की होती है, आत्मा की नहीं। जब तक तुम आत्मा पर विश्वास नहीं करोगे, मेरी बातों पर भरोसा नहीं होगा।
मुझे इमोशनल ड्रामा नहीं चाहिए, सबूत चाहिए।
हम्म। शांति देवी, उन्नीस सौ तीस, दिल्ली। चार साल की उम्र में उसे अपना पूर्व जन्म याद था। उसने बताया कि मदुरा में उसके पति और बच्चे हैं। ये सुन के सबको बहुत आश्चर्य हुआ। एक दूसरे केस में केदारनाथ की पत्नी लुबरी देवी को भी अपना पूर्व जन्म याद था। इस हिंदुइज्म की बात पे विश्वास के कारण ही महात्मा गांधी ने एक कमेटी की मीटिंग रखी थी। इसी बात को वर्जीनिया यूनिवर्सिटी के डीन इवन स्टीवनसन ने रिसर्च करके साबित किया था। साउथ एशिया में छह हज़ार केसेस ऐसे थे जिनमें दो हज़ार लोगों ने अपना पूर्व जन्म भारत में लिया। अंग्रेजों ने यह बात साबित की तो आप सब भरोसा करते हैं, लेकिन हमारे यहाँ ये बातें सदियों से कही जा रही हैं, इस पे किसी को भरोसा नहीं है। अगर गोरा कहेगा तो आप मान लोगे, विदेशों में जाके पी एच डी करेंगे। यही तो अपने देश का दुर्भाग्य है।
मैंने भी पूर्व जन्म के बारे में सुना है, लेकिन चित्रा का केस बहुत ही विचित्र है, क्योंकि पहले जन्म में आदमी और दूसरे जन्म में लड़की, यह कैसे हो सकता है?
Gender change in reincarnation, it's possible. Chu I Ping Pang, Thailand का बच्चा चार साल की उम्र में खेलते हुए डूब के मर गया था। उसके बाद उसने लड़की के रूप में जन्म लिया और अपनी सारी बातें बताई। त्रेता युग में राम की सुंदरता को देखकर मोहित हुए बहुत से महर्षि, द्वापर युग में गोपिकाओं के रूप में उनका जन्म हुआ और वो कृष्ण की लीला में उनके भागीदार बने। वसांसि जेदनानि यदा विहायम नवानि गृह्णाति नरोपाराणि।
जैसे इंसान पुराने वस्त्र को निकाल के नए वस्त्र धारण करता है, वैसे ही आत्मा भी एक शरीर को छोड़ के दूसरे शरीर को धारण करती है। यही है रीइंकार्नेशन की परिभाषा। भगवत गीता पे भरोसा नहीं करते हो, लेकिन गांधी जी ने जब वही बात कही तो भरोसा करते हो। इसलिए मैंने ऐसा कहा, कुछ भी हो सकता है।
स्वामी।
हम्म, तुम डॉक्टर हो ना, रिपोर्ट देख के ही भरोसा करते हो। पहले चित्रा के बारे में जान लो। ये कुंडली एक मौत लाएगी, जाकर उसे बचा लो।
चित्रा को हम इंटरमीडिएट से जानते हैं। वो खुले विचार की थी, सबसे मिलजुल कर रहना उसे पसंद था, इसीलिए हम उसे अपनी बेटी की तरह ही मानते थे।
तो फिर चित्रा की पढ़ाई?
एक स्पॉन्सर से उसकी पढ़ाई हुई थी।
चित्रा एक बहुत अच्छी पढ़ने वाली लड़की है, ये बात मैं अच्छी तरह जानता हूँ। वो मेरे दोस्त थे, उन्होंने मदद मांगी तो मैंने चित्रा की पढ़ाई का इंतजाम करवा दिया, बस, और मैं कुछ नहीं जानता।
आपसे मदद किसने मांगी थी?
वो एक जेलर थे।
जेलर?
आप चित्रा की बात कर रहे हो ना, आप उसे आम लड़की समझते हो। शायद आपको पता नहीं है कि उसने क्या किया है।
तुम्हें पराये आदमी के साथ सोते देखकर वो तुझे छोड़ के चला गया और इसीलिए मुझे दुख उठाना पड़ रहा है।
तुम किससे बातें कर रही हो? उल्टी सीधी बातें क्यों कर रही हो तुम? तुम्हारे पिताजी मुझे छोड़ के चले गए तब मैं दुखी नहीं हुई थी, लेकिन तुम्हारी बातें सुन के आज मुझे बहुत दुख हो रहा है। आइंदा ऐसी बातें की ना तो मार डालूंगी। बच्ची समझ के तुम्हें छोड़ती आई हूँ, लेकिन तुम्हारी हरकतें बढ़ती जा रही है।
कौन किसकी माँ, कौन किसका बाप? हाँ।
आठ साल में चित्रा ने अपनी माँ का मर्डर कर दिया था।
ये लड़की आपकी बेटी है क्या? नहीं सर, ये लड़की मेरी बेटी नहीं, इससे मेरा कोई रिश्ता नहीं।
और इस तरह से उसे जुवेनाइल होम में रख दिया गया, लेकिन वो वहां भी आम लड़कियों की तरह नहीं रहती थी।
A for, B for, C for, D for. ये क्या काम कर रही है? देख रहे हैं आप उसे? मैं उसे पनिश करूंगा। हे! हे!
नहीं नहीं।
लेकिन वो पढ़ने में बहुत ही अच्छी थी। उसके बिहेवियर में बदलाव आए, इसलिए उसे एक फादर के पास रखा गया ताकि वो उसकी देखरेख कर सकें। अगर आप उसके बारे में कुछ और जानना चाहते हैं तो फादर इग्नोसिस के पास जाइए।
Chitra mysterious girl.
समीर, ये क्या है?
अरे हम घर आए ना हमारे स्वागत के लिए, बस तुम चलो।
यहाँ एक लाफिंग बुद्धा होना चाहिए था।
लाफिंग बुद्धा वो तो बचपन में खेलते हुए टूट गया था, लेकिन एग्जैक्टली इसी जगह पर वो बुद्धा था। तुम्हें कैसे पता? लग रहा है तुम तो इस घर के बारे में सब कुछ जानती हो।
अब वो वास्तु के लिए यहाँ रखते हैं, इसलिए पूछा था।
ओ अच्छा।
चलो।
ए चित्रा,
चित्रा, क्या सही निशाना यार तुम्हारा। आदतें कुछ लोगों में अपने आप आ जाती हैं।
माँ, मैंने कहा था ना, ये Chitra Swarna. Guys, she is my mom.
नमस्ते aunty. Hi, I am Shalini Devi, nice to meet you. आपके बारे में मेरी बेटी बता रही थी, उसका बहुत अच्छी तरह ख्याल रखा आपने। मेरे बिना वो एक दिन भी अकेले नहीं रहती थी, लेकिन इतने दिन कैसे रह गई, आश्चर्य की बात है।
हम्म
आपकी वॉकिंग स्टाइल देखी, राजा की तरह लगी मुझे।
हम्म राक्षस की तरह चलती हूँ ऐसा भी कहते हैं।
यद्धावम तद्दवते, हम सामने लोगों को जैसा देखना चाहते हैं वो वैसे ही दिखते हैं। प्यार बढ़ाना या दुश्मनी, ये सब हमारी आंखों का धोखा है।
आपकी आंखों में मैंने अपने लिए देखा है।
हाँ, क्या देखा तुमने?
पहली नजर में हम लोग बहुत करीब हो गए हैं।
हम्म, सही कहा, हम दोनों का जन्मों का बंधन लग रहा है मुझे।
Exactly, मुझे भी इसे देखकर बिल्कुल ऐसा ही लगा था। वो आपसे उम्र में बहुत छोटी है, आप इसे आप क्यों कह रही हैं?
किसी की इज्जत उम्र से नहीं बल्कि औकात से तौली जाती है। अच्छा चित्रा, मैंने सुना तुम वाइजाग से आ रही हो। हम्म, कहाँ वाइजाग, कहाँ अमेरिका, सात समुंदर पार करके आई हो मेरे पति के बारे में जानने के लिए। तो मेरे पति का और तुम्हारा जरूर कोई ना कोई संबंध होगा, क्यों?
वैजाग क्या है, मौत आ जाए तो भी रवि वर्मा के कातिलों को पकड़ के रहूंगी मैं, क्योंकि ये सिर्फ रवि वर्मा की मौत नहीं है, चित्रा की एग्जिस्टेंसी भी है।
<laughs> करेक्ट। केस रीओपन कराना चाहती हो क्या तुम? ऑलरेडी क्लोज केस को ओपन करके तुम जीत जाओगी ऐसा सोचती हो?
जीत और हार एक लड़की की तरह है। जीत माशूका की तरह होती है जो सबसे नजरें चुरा कर प्यार करती है, और हार चोट खाई हुई माशूका की तरह है, चार लोगों के बीच में आकर थप्पड़ मारती है। देखते हैं इस बार प्यार मिलता है या फिर थप्पड़ मिलता है।
Okay, all the best.
इस बात में तो मैं चित्रा को फुल सपोर्ट करूंगी।
लड़कियां हमेशा पिताजी को सपोर्ट करती हैं। वो इसके पिताजी का केस है ना, उसे सपोर्ट देना चाहती है।
हम्म।
जरूर देगी।
मुझे तो आपका सपोर्ट चाहिए।
<laughs> ओ श्योर, जरूर मिलेगा। ये मेरी जिम्मेदारी है। बेटा, इन्हें अंदर ले जाओ। आइए।
देखा मैडम, चित्रा नाम की लड़की इंडिया से आकर रवि वर्मा के केस के बारे में पूछती है। ये बात मैंने आपको बहुत पहले बताई थी। वो देखते देखते घर तक पहुंच गई और आप कुछ नहीं कर पाई। अगर उसी दिन उसे मार दिया होता तो ये नौबत नहीं आती।
हाँ, मुझे पता है चित्रा रवि वर्मा के मौत के बारे में जानने के लिए नहीं आई। वो रवि वर्मा ही है। चलने की स्टाइल, वो बातें, इसमें रवि वर्मा नहीं दिखाई देता।
आंटी, रवि वर्मा की आत्मा चित्रा में घुस गई है क्या?
आत्मा शरीर में घुसने के लिए इतने साल नहीं लगाती। रवि वर्मा ही चित्रा बन के पैदा हुआ है।
जीत हार एक लड़की की तरह होती है।
एक जीता हुआ इंसान खुशी से आकर के लोगों से गले मिलता है।
जीत माशूका की तरह होती है और हार चार लोगों के सामने
लाफा मारती है।
रवि वर्मा का पुनर्जन्म चित्रा है। रवि वर्मा उसे मारने वाले को, मतलब मुझे मारने के लिए चित्रा का रूप लेके आया है।
I love you.
Happy birthday Ravi Varma.
Shalini, Shalini, Shalini.
अभी क्या करना है शालिनी? समझ गया, वो तुम्हारे हाथों से मरने के लिए पैदा हुआ है।
हाँ बोलो।
सर, चित्रा बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस गई है। इसमें बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व हैं ऐसा लगता है। वो चित्रा के साथ कुछ बुरा कर सकते हैं सर।
करने दो सुवर्णा।
वो जाल में फंस गई तो क्या करें?
तो फंसने दो ना।
ऐसा क्यों बोल रहे हैं सर? आप चित्रा को पसंद नहीं करते क्या?
मैं इस चित्रा को पसंद नहीं करता हूँ। मैं चाहता हूँ वो जीत जाए। कॉफी तो हम गर्म पीना चाहते हैं, लेकिन क्या हम सारी गर्म चीजों को पसंद करते हैं? कुछ बड़े एक्सपेरिमेंट्स की सफलता के लिए कुछ त्यागना पड़ता है। तुम टेंशन मत लो सुवर्णा।
सर, आपको फादर बुला रहे हैं।
अच्छा सुनो, फादर बुला रहे हैं, बाद में बात करेंगे।
हाँ।
आओ चित्रा, आज इनका बर्थडे है।
बर्थ नहीं, डेथ एनिवर्सरी है। हाँ, आ, ऐसा समयू ने बताया। कुछ बात करने के लिए बुलाया था?
हाँ, यहाँ नहीं, तुम्हें एक इम्पोर्टेंट प्लेस लेके जाऊंगी, वहीं बातें करेंगे।
ओके, मैं जाके संयुक्ता।
नो नो, सिर्फ हम दोनों।
ओह, तो वहां जाके फाइनल टच देना है।
हम्म, फाइनल टच देना है।
बचपन से ही चित्रा बाकी बच्चों से अलग थी।
राजा महाराज की तरह जीने वाला था, मार डाला उस डायन ने, धोखा दिया मुझे। मैं उसे मैं उसे कभी नहीं छोड़ूंगा। किच्चा।
एक कैथोलिक होने के कारण मैं पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करता हूँ, लेकिन एक फादर होने के कारण उस बच्चे की तकलीफ मुझे दिख रही थी। चित्रा बचपन से ही जानती थी कि उसे किसने मारा है। उसे ढूंढ के मारना ही उसकी जिंदगी का लक्ष्य है।
Father, one minute, come on, जल्दी फोन उठाओ। सुवर्णा, सुवर्णा, तुम जाकर चित्रा को रोको।
हेलो, क्या हुआ सर? सच में चित्रा खतरे में है क्या?
चित्रा खतरे में नहीं है, चित्रा ही खतरा है। She is a cold blooded girl.
Sir आप क्या बोल रहे हैं?
Chitra street personality नहीं है।
तो
ये चित्रा का पूर्व जन्म है। चित्रा और कोई नहीं, रवि वर्मा है।
हाँ?
और वो ये बात अच्छी तरह जानती है। हम ये सोच रहे थे कि वो हमारी बातों में आ गई है, लेकिन वो हमें बेवकूफ बनाकर अमेरिका चली गई। चित्रा अपने सपनों की वजह से अमेरिका नहीं गई, बल्कि अपना टारगेट पूरा करने के लिए अमेरिका गई। उसने हमें इमोशनल करके यूज किया और अपना बदला लेने के लिए वहां चली गई। चित्रा की वजह से जान जा सकती है। सुवर्णा, तुम जाओ और जल्दी जाकर उसे रोको।
Okay okay sir.
छे। ए कुंजुकू, कुंजुकू कहां है?
सर मेरा नाम गजरा है सर। चित्रा से मार खाने के बाद वो भाग गया है सर। चित्रा एक को मारेगी और जिसको मारने वाली और कोई नहीं, संयुक्ता की मां शालिनी देवी है सर।
Oh my God,
मुझे ये बात संयुक्ता के घर जाते समय पता चली थी सर। ये बात मैं संयुक्ता के घर बताने गया तो चित्रा नहीं दीदी गलत है ऐसा बोला। बेचारी संयुक्ता, पता नहीं क्या होगा उसका।
किचाक।
नहीं नहीं दीदी नहीं, नहीं, नहीं मुझे नहीं, नहीं, मैं नहीं बताऊंगा, मैं नहीं बताऊंगा, नहीं मुझे नहीं, मुझे मत मारो, मुझे मत मारो, मैं, मैं किसी को कुछ नहीं बताऊंगा, मुझे छोड़ दो।
तू बताएगा? सबको बताएगा, सबको सब कुछ बताएगा। हाँ? क्या बताएगा? हाँ?
संयुक्ता के लिए शालिनी देवी को बचा लीजिए सर।
शिट. अब सुवर्णा, चित्रा के हाथों मरने वाली कोई और नहीं, शालिनी देवी है। चित्रा जो करना चाहती है वो करके ही रहेगी। अगर ऐसा हुआ तो ये मर्डर हम सबके सिर पे आएगा। हमें ऐसा नहीं होने देना है। शालिनी देवी को किसी भी तरह बचाना होगा। मैं अभी के अभी यहां से निकल रहा हूं, तुरंत।
चित्रा, मैंने कहा था ना यही वो इम्पोर्टेंट प्लेस है। देखो चित्रा, ये तुम्हारी समाधि है। अब I mean तुम्हारे चाहने वाले रवि वर्मा की समाधि। क्यों चित्रा, मौन हो गई? जिसके लिए यहाँ आई हो उसे सामने पाके भी कुछ नहीं कर पा रही हो, इस बात का दुख है क्या? <laughs> वो तुम जिसे ढूंढने आई हो, मेरे पति की समाधि तुम्हारी आंखों के सामने है तो भी कुछ नहीं कर पा रही हो। ठीक है, यहाँ क्यों आई हो? न्याय के लिए या बदला लेने के लिए?
दोनों में क्या फर्क है?
न्याय को समाज में तारीफ मिलती है, बदले से सिर्फ तुम्हें खुशी मिलेगी। तुम्हें क्या चाहिए?
न्याय के साथ बदला।
हाँ ठीक है, छोड़ दो। रवि वर्मा के माँ बाप तुम्हारे सपनों में आते थे क्या?
नहीं।
रवि वर्मा की पत्नी और बच्ची?
नहीं।
हम्म, रवि वर्मा के मौत का सबूत है?
रवि वर्मा की मौत नहीं हुई।
हम्म, सच है। क्या सोचती हो, मेरा पति अच्छा इंसान था? इतना अच्छा इंसान कि दोबारा जन्म लेके बदला लेने आया है, है ना? अरे कब तक तुम नाटक करते रहोगे रवि वर्मा? अपना ये नाटक बंद करो तुम। मुझे पता है तुम मेरे पति का दूसरा जन्म हो, मैं जानती हूँ तुम मुझे मारने के लिए आए हो, ये भी मैं जानती हूँ।
तो सब कुछ जानकर ये ड्रामा क्यों कर रही थी? सिंपैथी के लिए ना? तुम कितना भी ड्रामा कर लो, मैं तुम्हें मारे बिना छोड़ूंगी नहीं। तुझे मारने के लिए मैंने अपनी जान जोखिम में डाली है। दुनिया भर की बेइज्जती सही है सिर्फ तुझे पकड़ने के लिए। तेरे लिए मैंने अपने आप को भुला दिया। मैं जानता था कि मैं दूसरा हूं, लेकिन वो दूसरा रवि वर्मा है ये जानने के लिए मुझे पंद्रह साल लग गए। राजा की तरह रहने वाला मैं, मुझे मारकर मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। तुम मां बनने वाली थी ये सोचकर मैं कितना खुश था, लेकिन मेरे बच्चे से दूर करके तुमने मेरे प्यार को गला घोट दिया। लेकिन मैं तुम्हें इतनी आसानी से नहीं मारूंगा। तुम्हारे बदन का एक एक खून का कतरा बहाकर अपनी समाधि का अभिषेक करूंगा।
जो गलती मैंने की वो तुम मत करो रवि वर्मा। हम दोनों ने साथ में कितने अच्छे दिन बिताए हैं, तुम्हें वो याद नहीं, पर मैंने तुम्हें मारा वो दिन तुम्हें याद है। लेकिन तुम्हें मारने का कारण तुम ही हो रवि वर्मा। तुम जानते हो रवि वर्मा, बताऊं क्या मैं? सुनोगे तुम? इंडिया से यहाँ अमेरिका में आके डायमंड के बड़े व्यापारी बने थे चंद्र प्रताप वर्मा। उनका इकलौता बेटा था रवि वर्मा, पद्मनाभा लेक व्यू का मालिक।
रवि वर्मा।
ज्यादा पैसा होने के कारण अहंकार भरा था इस इंसान में। इंसानियत के बारे में तो वो जानता ही नहीं था। सारी बुरी आदतें भरी हुई थी। वैसे कहा जाए तो गलत आदतों का दूसरा नाम रवि वर्मा था।
जब ये ज्यादा खुश होता था तो स्विमिंग करता था।
रवि वर्मा,
इसकी खास आदत एक और थी, लड़कियों से मस्ती करना। इसकी पसंद की अगर लड़की मिले तो उसे घर ले जाकर उसके साथ मस्ती करता था वो।
ताजे ताजे कलर, ताजी ताजी लड़कियां कभी नहीं छोड़ता ये रवि वर्मा। रवि वर्मा। <laughs>
बेटा जितनी भी गलती करे तो क्या, इकलौता बेटा है सोच के चुप रह जाते थे प्रताप वर्मा। मैं और मेरी बहन अनाथ थे। प्रताप वर्मा हमें दूर के रिलेटिव बोल के इंडिया से यहाँ ले आए, लेकिन हमें यहाँ लाया हम पे रहम करने के लिए नहीं, बल्कि उनके परिवार की इज्जत बचाने के लिए। मैं इतनी छोटी थी कि मुझे ये बात समझ में नहीं आई।
आ जाओ, मुझसे नखरे करती हो तुम। गुड़िया के साथ सिर्फ खेल खेलने वाला नहीं है ये रवि वर्मा, बल्कि उसके साथ मस्ती करता है ये रवि वर्मा। <laughs>
लड़कियों को नीचा दिखाने वाले रवि वर्मा से मैं बचपन से ही नफरत करती थी।
भाई
पैलेस में हमें बचाने वाला प्रताप वर्मा, उसकी दया से हम वहाँ रहते थे। मैं और मेरी बहन वहीं बड़े हुए, लेकिन मुझे पाला मेरी बलि देने के लिए, ये बात मुझे समझ में आ गई। तब मैं बहुत दुखी हुई। अपने बेटे से शादी करने के लिए विनती किया प्रताप वर्मा ने, और मैं मना नहीं कर पाई। उन्होंने हमें पाल पोस के बड़ा किया, इसलिए मैंने उनकी बात मान ली और रवि वर्मा से शादी कर ली। लेकिन पिता की बात मान करके शादी करने वाले रवि वर्मा का भयानक रूप मैंने सुहागरात में ही देख लिया था।
क्यों रे, नौकरानी बन के आई और मालकिन बनना चाहती हो तुम? हर रोज मुझे एक लड़की चाहिए, लेकिन जिंदगी भर किसी एक लड़की के साथ नहीं रह सकता मैं। रवि वर्मा नाम है मेरा, रवि वर्मा नाम है मेरा।
कोई भी औरत ये सहन नहीं करती, लेकिन मैंने अपनी बहन के भविष्य के लिए सब कुछ सहन किया। कहीं मैं अपनी जिम्मेदारी से भाग न जाऊं, इस डर से मेरे ससुर जी ने दोबारा गलती कर दी और सारी प्रॉपर्टी मेरे नाम लिख दी। उस दिन रवि वर्मा।
है प्रताप वर्मा, जायदाद उसे और जिम्मेदारी मुझे सौंपना चाहते हैं आप? सब कुछ बर्दाश्त करने वाला नहीं हूं मैं। नर्क दिखा दूंगा मैं आपको, नर्क। मैं सर नहीं झुकाता बल्कि सर काट लेता हूं।
नहीं नहीं, पिताजी को कुछ मत बोलिए।
चल हट धोखेबाज। क्या रे, तुमने तो सारी जायदाद ही हड़प ली। कमाल की औरत हो तुम तो, मानना पड़ेगा मुझे तुम्हें।
रवि वर्मा, बहू को कुछ मत बोलना।
अरे रे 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 रे, एक दूसरे से प्यार करते हो ना? पिताजी मुझे एक डाउट है, ये मेरी पत्नी है या आपकी रखैल? शादी मेरे साथ और मजे आपके साथ। हम्म,
हे, मैंने सोचा था कि तुम एक अच्छे बेटे नहीं हो, लेकिन तुम तो एक अच्छे इंसान भी नहीं हो।
जीत और हार लड़की की तरह होती है। जीत एक दिल दिए लड़की की तरह अकेले आकर खुशी से गले मिलती है, लेकिन हार दिल टूटी हुई लड़की की तरह चार लोगों के सामने आकर लाफा मारती है। तुम जीत गई हो ये सोचकर खुश मत होना, मैं हार गया ये सोचकर मैं दुखी भी नहीं हूँ। मौत को भी मौत देने वाला इंसान हूं मैं। रवि वर्मा नाम है मेरा। यह सब कुछ मेरा है। हाँ।
इस तरह बोल के रवि वर्मा वहां से चला गया। उसके बाद पिताजी के मौत पे भी नहीं आया, लेकिन अचानक एक दिन वो वापस आ गया।
मुझे माफ कर दो शालिनी, मैं अनाथ हो जाऊंगा। अगर तुम भी मुझे माफ नहीं करोगी तो मैं इंसान नहीं जानवर बन जाऊंगा। शालिनी प्लीज।
मेरे दिल ने उसकी बातें मान ली, मैंने यकीन कर लिया उसकी बातों का, और उसके प्यार की वजह से मैं उसके नज़दीक चली गई। लेकिन मुझे डाउट था कि वो प्रॉपर्टी के लिए वापस आया है। मैं उसे प्रॉपर्टी वापस करने के लिए कतई तैयार नहीं थी। वो प्रॉपर्टी के लिए वापस नहीं आया था, बल्कि मेरी बहन के लिए वापस आया था। ये समझने से पहले ही जो नहीं होना चाहिए वो हो गया।
हे रुको, मैं कब से इसी दिन का इंतजार कर रहा था। आज वह वक्त आ गया डार्लिंग। मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ।
हे भगवान, वो मेरी बहन को इस्तेमाल कर रहा है, ये देख के मैं सहन नहीं कर पाई। ये आपने क्या किया?
तुम तो सब जानती हो, तुमने तो मेरे पिताजी के साथ यही किया था।
आप भी पिताजी की तरह हो। ये आप कैसी बातें कर रहे हो उसकी जिंदगी के बारे में?
ए, क्यों बहुत तकलीफ हो रही है तुम्हें? इंडिया से सिर्फ यही एक चीज तो लेकर आई थी तुम। अगर मैंने एक दिन इस्तेमाल कर लिया तो तुम्हें तकलीफ हो रही है, लेकिन मेरी करोड़ों की जायदाद तुम्हारे नाम हो गई। इस बात की क्या मुझे मुझे तकलीफ नहीं हो रही होगी? ये दर्द मैं रोज महसूस कराने के लिए यहां पर आया था। तुम्हारी आंखों के सामने ही जब तुम्हारी कोई चीज इस्तेमाल होती है तो फिर तकलीफ होती ही है। हाँ, तुमने मेरी जायदाद इस्तेमाल की और मैंने तुम्हारी जायदाद इस्तेमाल कर ली, बात बराबर। इसमें कहीं कुछ गलत है क्या? हाँ, रवि वर्मा, रवि वर्मा नाम है मेरा।
तुमसे बदला तो लेकर ही रहूंगा मैं, कुछ भी हो जाए। रवि वर्मा।
ये, ये क्या किया तुमने?
<laughs>
शायद वो जो खुशी चाहते हैं वो खुशी आप उन्हें नहीं दे पा रही हैं, शायद इसीलिए वो मेरे पीछे पड़े हैं।
ये गलत है।
ओह, गलत है, तब तो आपको हमारे बीच से हट जाना चाहिए। <laughs> फिर हम दोनों एक हो जाएंगे।
चुप हो जा।
कोई ज़रूरी नहीं है कि तुम्हें जो पसंद है वो लोगों को भी पसंद हो।
मैं यहाँ अपनी पसंद नहीं बल्कि कुछ मांगने के लिए और कुछ बताने के लिए आई हूँ।
<laughs> ओह, तुम ये जायदाद मेरे नाम करके मेरे साथ सौदा करना चाहती हो।
सौदा आप सोचते होंगे, ये जिंदगी है मैं सोचती हूँ।
आहा,
मेरी बहन के बारे में क्या सोचते हैं आप?
किसी सूखे हुए फूल को मैं दोबारा नहीं सूंघता।
मैंने आपके बारे में नहीं पूछा, बहन की शादी करना चाहती हूँ।
सभी फूल पूजा के लिए नहीं होते, कुछ फूल कब्र पर भी चढ़ाए जाते।
ये गलत है जी।
छोड़ूंगा नहीं तुम्हें मैं।
मेरे पेट में आपका बच्चा पल रहा है, अब आप क्या कहना चाहते हैं?
क्या कहा
मेरे पेट में आपका बच्चा पल रहा है तो ये रिलेशन के बारे में और मेरे बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? या मुझे भी औरों की तरह यूज करके फेंक देंगे?
शालिनी?
बताइए। मेरे पेट में तुम्हारा बच्चा पल रहा है, मेरे पेट में तुम्हारा बच्चा पल रहा है।
इस वंश के लिए एक वारिस होने तक इस राक्षस को संभाल लो बहू।
मैं और जीजा एक हो जाएंगे।
अगर मैंने तुम्हारी जायदाद इस्तेमाल कर ली तो तुम्हें तकलीफ हो रही है, यही तो चाहता हूं मैं। अरे शालिनी, मेरे जन्मदिन पर तुमने ऐसा तोहफा मुझे दिया है जो मैं कभी भूल नहीं पाऊंगा। प्यार का सबूत दिया है तुमने मुझे। हम दोनों के बीच अब कोई नहीं आएगा, कोई नहीं आएगा हमारे बीच। आओ, I love you. आओ शालिनी, अब हमें अब हमें कोई अलग नहीं कर सकता। अगर तुम मुझे माफ़ नहीं करोगे तो मैं इंसान नहीं जानवर बन जाऊंगा। मुझे माफ़ कर दो, मुझे माफ़ कर दो शालिनी, प्लीज। आओ शालिनी।
मैं तुम पे और भरोसा नहीं करूंगी। Happy birthday Ravi Verma.
Shalini, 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 नहीं क्या शालिनी?
उस वक्त मैं मरना चाहती थी, लेकिन अपने पेट में पल रहे बच्चे की वजह से मैं मर नहीं पाई। उसकी वजह से मुझे जीने की हिम्मत मिल गई। जब मैंने तुम्हें मारा तब मैं तुम्हें मारना नहीं चाहती थी। अपनी बेटी को बिना पापा की बेटी नहीं बनाना चाहती थी मैं, लेकिन बच्चे की तरह रही मेरी बहन के साथ तुमने जो नीच काम किया रवि वर्मा, मैं उसे यकीन नहीं कर पाई, इसलिए मैंने तुम्हें मार डाला। गुस्सा खत्म होने तक मैंने तुम्हें मार डाला। तुम जीत गए और मैंने तुम्हें मार डाला, पर मैं तुम्हारे अंदर के राक्षस को नहीं मार पाई। और तुम दोबारा पैदा होकर बड़े होकर हमारे बीच आके खड़े हो गए हो मुझे दोषी बनाने के लिए। लेकिन मैं अपनी बेटी के सामने कातिल बनके नहीं आ सकती। मैं उसे नहीं बता सकती कि मैं उसके पापा के कातिल हूँ। तुम वापस आए हो मुझे मारने के लिए, लेकिन जब तुम्हें तुम्हारी बेटी मिली तब तुम उसे पाके बहुत खुश हो गए और तुम उसके साथ खुशियां मनाने लगे। लेकिन जैसे ही तुमने मुझे देखा, तुम्हारे अंदर का जानवर जाग उठा और तुम राक्षस बन गए। तुम्हें क्या लगा तुम मुझे मार के यहां से चले जाओगे? तुम क्यों संयुक्ता से मिले, बाकी लड़कियों से क्यों नहीं मिले? उसका अच्छा ख्याल क्यों रखा तुमने?
तो मैं भी तो तुम्हारा इंतजार करती हूँ।
ऐसा तो मैं भी तो तुम्हारे दिल में हूँ।
आ?
ए, मैंने प्यार कहा है, चाहत नहीं कहा।
तुम मेरी कितनी केयर करती हो, कितनी बार तुमने मुझे सपोर्ट भी किया है, इसलिए तुम मेरी जान हो। I love you. No no.
तुम्हें अपनी बेटी के साथ खुशी से रहना चाहिए, ये न्याय है। लेकिन मुझे मार के बदला लेना यह अन्याय है। अगर मैं तुम्हें अभी मार दूं तो तुम वापस जन्म लेके फिर आ जाओगी। इसलिए तुम्हें न्याय देने के लिए तुम्हारे अंदर के राक्षस को ही खत्म कर देती हूं मैं।
श, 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 शालिनी नहीं, शालिनी नहीं, तुम तुम जीत गई शालिनी। उस जन्म में तुमने मेरी समाधि बनाई, इस जन्म में मुझे इंसान बना दिया। नहीं शालिनी, नहीं नहीं प्लीज।
मैं तुमसे नहीं हारी, अपनी बेटी से हार गई। सच तो यही है कि मैंने उसके पिता को मारा। ये बात उसको मालूम होगी तो उसका भरोसा टूट जाएगा। मेरी बेटी का भरोसा टूट जाएगा। भरोसा टूटने से अच्छा है कि कि मैं अपनी जान दे दूं। हर लड़की के लिए उसके पापा हीरो होते हैं, उसके बेस्ट फ्रेंड होते हैं। इतने दिन उसके साथ रहे, तुम उसके सब कुछ हो। इस बात में तुम जीत गए।
शालिनी,
ये सब मैं रवि वर्मा के लिए नहीं, तुम्हारे अंदर की चित्रा के लिए कर रही हूँ।
नहीं शालिनी, नहीं शालिनी,
मेरी बेटी का ध्यान रखना। बाय।
शा, शालिनी।
चित्रा, यह वक्त दुखी होने का नहीं है, बल्कि खुश होने का है।
मैंने क्या हासिल किया खुश होने के लिए?
हर जन्म में एक रिश्ता होता है, लेकिन वो रिश्ता क्या होगा ये किसी को नहीं पता। लेकिन तुमने उस रिश्ते को जान लिया था चित्रा। तुम उन दो जन्मों के बीच का पुल हो। You are a living legend, wonder, miracle, what not. और तुम्हारे द्वारा हम रवि वर्मा का परिचय दुनिया से करा देंगे। इस एक कहानी से हम करोड़ों कमा सकते हैं।
रवि वर्मा मर चुका है।
यह बात मैं उस रवि वर्मा को बताना चाहता हूं।
कितना चाहिए?
मेरे लिए ट्वेंटी परसेंट बहुत है।
मैं शेयर की बात नहीं कर रही हूँ। अभी तक आपने जो ट्रीटमेंट किया है उसकी फीस। चित्रा की जायदाद से ज़्यादा संयुक्ता की जायदाद है। आप जा सकते हैं।
समझो,
ये क्या राजेश, अंगूठी बेचनी शुरू कर दी?
वो तुम्हारी उंगली की साइज मैं नहीं जानता था, इसलिए जो फिट आ जाए और पसंद हो वो तुम रख लो।
ये सब क्या है?
बोलो।
Will you marry me?
Um, okay ओके।
क्या बोला? ओके।